हाँ जी, गुड इवनिंग। चलो पिछला जो रिवीजन चल रहा था फर्स्ट और ये लास्ट पार्ट, दो ही पार्ट में करेंगे भाई, थोड़ा स्पीड से करेंगे, है ना। इसको भी मैं आठ नौ घंटे का रिवीजन नहीं करवाना चाहता, फिर मतलब ही क्या बना, फिर तो वो क्लास ही हो गई। तो पढ़ रहे थे हम पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, और पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में पहला जो टॉपिक है वो ख़त्म किया था, डेढ़ घंटे की क्लासेस थी पार्ट वन, और बात हो रही थी मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी, उसका मैं रिवीजन नहीं करवाने वाला हूँ। अब दूसरा आया CAPM, capital asset pricing model. Sir ये आया क्यों, उद्देश्य क्या था इसका? उद्देश्य ये था कि मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी का कहना था भाई कि सुनो, मार्कोविट्ज, मार्कोविट्ज ने क्या बोला था? मार्कोविट्ज ने ये बोला था कि आप एक स्टॉक की अपेक्षा अलग-अलग स्टॉक्स में, एक स्टॉक की जगह बहुत सारे स्टॉक्स में पैसा लगाते हो तो डाइवर्सिफिकेशन हो जाएगा, और डाइवर्सिफिकेशन हो जाएगा तो रिस्क कम हो जाएगा। कंपनी भागेगी तो एक कंपनी भागेगी, सारी कंपनी थोड़ी ना भाग जाएगी, और कोरिलेशन की बात किया था। सवाल यह है कि आप कितने भी स्टॉक्स में पैसा लगाओ, अगर मार्केट डाउन होगा तो सब डाउन हो जाएगा, आपका डाइवर्सिफिकेशन कोई काम नहीं पड़ेगा। देख ही तो लिया यार, कोविड आया था, सब खेल खत्म। तो अगर मार्केट क्रैश होता है तो आप बच नहीं पाओगे, आप कितने भी स्टॉक्स में पैसा, सब की सब पूरा पोर्टफोलियो डाउन होगा, फिर कहाँ का आपका डाइवर्सिफिकेशन। फिर कौन आया? फिर आया सीएपीएम। सीएपीएम में ये कहा कि भाई इससे भी बचा जा सकता, बचा तो नहीं जा सकता पर इसका मैनेजमेंट किया जा सकता। मार्केट के गिरने से पोर्टफोलियो जो गिरता है उसको बोलते हैं बीटा। हाँ सर, और उसका मैनेजमेंट किया जा सकता है। हमें ये देखना होता है बीटा ज्यादा रखना है, बीटा कम रखना है। वो जो रिस्क होती है उसको बोलते हैं सिस्टमैटिक रिस्क। मैंने दो रिस्क बताया था, एक होता है सिस्टमैटिक, मतलब मार्केट के गिरने से क्या फर्क पड़ता है, उसको बोलते हैं सिस्टमैटिक रिस्क, और कौन सा अनसिस्टमैटिक रिस्क। अनसिस्टमैटिक रिस्क का मतलब कंपनी स्पेसिफिक रिस्क, सिर्फ उसी कंपनी में होगी तो ठीक है, तो उसको हम डाइवर्सिफिकेशन के मदद से अनसिस्टमैटिक रिस्क को कम कर सकते हैं, ठीक है, रिड्यूस कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं। लेकिन सिस्टमैटिक रिस्क को मैनेज करना पड़ेगा। एक टॉपिक पढ़ेंगे बीटा मैनेजमेंट, ऐसे ही कुछ बताया उन्होंने। तो सीएपीएम में सबसे पहले वही इंट्रोडक्शन हुआ। ये ग्राफ वगैरह सर काम का है क्या? Revision में तो बिल्कुल काम का नहीं है ना, तो हम उतना देख पाएंगे। ये सिर्फ समझाने के लिए कि क्या है बेसिक कॉन्सेप्ट। बस सीएपीएम क्या, एक सीएपीएम यूज होता calculate price of asset. Sir नाम क्या है? Capital asset pricing. Capital asset की प्राइसिंग निकालने के काम आता है और डिसाइड करना होता है कि अंडर, ये बाद में पढ़ेंगे, अभी सब ये सारी चीजें लिखा है, ये मैंने एक रफली बता दिया आपको। ओके।
इंपॉर्टेंट है CAPM का इक्वेशन। सर CAPM का इक्वेशन केई भी बोल दीजिए, एक्सपेक्टेड रिटर्न बोल दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। R F plus R M minus R F into beta, इसको मैं समझा नहीं रहा हूँ, ये आपको आता है। एग्जाम्पल के तौर पे लिखा आर एफ दिया, आर एम दिया, सर ये क्या समझा रही हो तो हो जाएगा। और ये जो लाइन है ना, जो आर एफ से स्टार्ट होती है, इसको बोलते हैं सिक्योरिटी मार्केट लाइन। और सिक्योरिटी मार्केट लाइन का इक्वेशन क्या है? ये है सिक्योरिटी मार्केट लाइन का इक्वेशन, सिक्योरिटी मार्केट लाइन का इक्वेशन है, एस एम एल बोला जाता है। सर पिछली भी आपने पिछले पार्ट में कुछ कैपिटल मार्केट लाइन पढ़ाया था, हाँ, पर वो आता नहीं है एग्जाम में। कैपिटल मार्केट लाइन भी ऐसे ही होता था, तो अभी हम जो Revision करें वो थोड़ा फास्ट फास्ट करें, एग्जाम देना है हमें। ओके ठीक है सर, लेकिन इन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बीटा, सबसे इंपॉर्टेंट। मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ समझना, CAPM में क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं CAPM में ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर मार्केट गिरेगा तो सर पूरा पोर्टफोलियो गिरेगा, यस, उसको मैनेज कैसे किया। लेकिन सबसे पहले वो मेजरमेंट, वो मेजर तो सीखना पड़ेगा ना कि मार्केट हम कैसे पता लगाएँगे कि मार्केट के गिरने से मेरे स्टॉक पे जो फर्क पड़ता तो कितना फर्क पड़ेगा। सिंपल सिंपल सी बात सुना सर, अगर मार्केट दस परसेंट से गिरा तो बताओ स्टॉक कितने परसेंट से गिर सकता है, ज्यादा भी हो सकता है। मार्केट के डाउन होने से स्टॉक भी डाउन या अप हो सकता है, पर कितना हो सकता है वो हमको पता लग गया तो फिर हम उसका मैनेजमेंट सीख ही लेंगे। उसका नाम है बीटा। ठीक है सर, तो बीटा क्या है? कुछ नहीं है, बीटा कुछ नहीं है, हमें जरूरत पड़ती है। मैंने बहुत सारी कहानी लिखवा रखा है कि यार ऐसी ऐसी बात है, ये सब हमारे काम की चीज़ काम पढ़ेंगे, काम की चीज़ है बीटा। ओके सर, बीटा क्या? बीटा है रिलेशनशिप, किस किस के बीच में? मार्केट और स्टॉक के बीच। इंपॉर्टेंट है बीटा का कैलकुलेशन कैसे होगा, ये इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चे परेशान हैं इसमें बीटा कैलकुलेशन में। कुछ बच्चों का कहना है सर कभी कुछ फॉर्मूला लगता, कभी कुछ फॉर्मूला लगता, बिल्कुल हम परेशान हो गए हैं। तो बिल्कुल ध्यान से समझना आप काम की चीज़। अगर सिर्फ दो ही साल का डेटा दिया रहेगा, जैसे ये दो साल का दिया है, पढ़ो इसको सर, ये है स्टॉक पहला साल दूसरा साल, सर मार्केट जैसे पाँच परसेंट से बढ़ा, ठीक है, तो सर स्टॉक टेन परसेंट से बढ़ गया, इसमें चेंज कितने का हुआ सर फाइव परसेंट, इसमें चेंज कितने का हुआ टेन परसेंट। तो बताओ मार्केट के चेंज होने से, मार्केट के बढ़ने से क्या स्टॉक भी बढ़ा? यस, बता सकते हो कितने से सर? डबल से, टू, तो बीटा क्या आ जाएगा टू। फॉर्मूला क्या है? Change in stock return divided by change in market return. बिल्कुल सिंपल। अगर दो साल का स्टॉक दिया है और बीटा का मतलब सबको पता है, तो मैं बीटा का मतलब मैं पढ़ाने नहीं जा रहा हूं, सब लिखा हुआ है।
लेकिन अक्सर दो साल का रिटर्न नहीं दिया है, अगर इससे ज्यादा साल होता तो फिर रिग्रेशन एनालिसिस की जरूरत पड़ती या लीस्ट स्क्वायर मेथड यूज करते। मैं इतना हैवी शब्द आप यूज ही क्यों कर रहे हो, तो सिंपल सी बात है, आपको फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। पहला फॉर्मूला ये वाला सबसे इंपॉर्टेंट, मुझे ये वाला फॉर्मूला। सर आपने क्या लिखा था, चेंज इन स्टॉक, इसको स्टैंडर्ड डेविएशन बोल सकते हैं कि हाँ डेविएशन इन स्टॉक। तो मैंने क्या लिखा, standard deviation of stock divided by standard deviation of market. ये तो वही वाला फॉर्मूला है sir, change in stock divided by change in market. Yes, और बस मल्टीप्लाई किससे हो रहा, कोरिलेशन से। सर मल्टीप्लाई कोरिलेशन से क्यों हो रहा बेटे, मैंने कहा ना ये लीस्ट स्क्वायर मेथड से बीटा का फॉर्मूला बना है। अब मैं इतना हैवी लैंग्वेज यूज करूंगा, आपको ये फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। Okay sir, change in stock divided by change in market, yes, standard deviation of X divided by standard deviation of market into correlation से मल्टीप्लाई कर देना। ओके आगे चले, यस। दूसरा वो जो फॉर्मूला है वो इसी से डिराइव होकर आया है। यस, कोवेरियंस एक्स और मार्केट और वेरिएंस ऑफ मार्केट में डेरिवेशन नहीं करवाऊंगा पक्का। अच्छा सर, कोवेरियंस और ये क्या कहना क्या चाहते हैं, इंटरप्रिटेशन तो कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं। क्या निकालने की कोशिश करूं सर, बीटा। तो सर मार्केट के डेविएशन और ये स्टॉक का डेविएशन मार्केट के साथ, बिल्कुल ध्यान से, कोवेरियंस, कोवेरियंस का मतलब क्या है सर, एक्स और मार्केट का आपस में डेविएशन, साथ साथ डेविएशन एक्स और मार्केट का। और नीचे क्या लिखा है सर, मार्केट का डेविएशन। अच्छा सर, हालांकि यहाँ वेरिएंस लिखा है। ओके सर, मतलब सर नीचे तो मार्केट ही आएगा, हाँ बस नीचे तो मार्केट ही आएगा, और यहाँ बस यहाँ स्क्वायर है, वेरिएंस है और ऊपर कोवेरियंस है, और यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन है तो यहाँ भी स्टैंडर्ड डेविएशन है। हालांकि डेरिवेशन से आ रहा, पर मैं इंटरप्रिटेशन करने की कोशिश कर रहा हूँ। हालांकि दोनों फॉर्मूले एक ही है, आप इससे करो चाहे इससे करो, एक ही बात। सर हम इससे कर सकते हैं कि इससे कर सकते हैं, ठीक। और सर ये वाला तो भगवान याद ही नहीं हो सकता, formula number three. Formula number three याद हो सकता है, मैं करवाऊंगा, मैं करवाऊंगा। ये फॉर्मूला कहीं काम आता है कि यह शॉर्टकट है बेटे। तो खैर टोटल मिलाकर चार फॉर्मूले हैं। पहला फॉर्मूला जो किया था change in stock return divided by change, नीचे तो मार्केट ही रहता है, ठीक है। अगर दो साल का रिटर्न डेटा दिया है तो ठीक है जी। अगर सर दो से ज़्यादा ईयर्स का डेटा दिया है तो, तो मेन जो फॉर्मूला चेंज की जगह standard deviation of stock divided by standard deviation of market into correlation, या कोवेरियंस एक्स और market divided by variance of market. Sir ये तो नहीं मालूम, ये हम देखेंगे ना तो समझ में।
ये सब काट दो, काम नहीं आएगा CAPM वाला। सर ये भी काट दे कि ये भी काट दीजिए, कोई काम नहीं आने वाला। ये इंपॉर्टेंट है, इसको समझोगे तो सारी समस्याएँ खत्म हो जाएगी। अब देखो ध्यान से सर, क्या दो साल से ज्यादा का रिटर्न है? यस, ये है स्टॉक और ये है। हमें सबसे पहले इसका एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना, इसका भी और मार्केट का भी, और स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकालना है, ठीक है, किस किस का, एक्स और मार्केट। इसके अलावा कोवेरियंस निकालना और कोरिलेशन निकालना, ये तो हमको पहले से आता है, बस बीटा नहीं आया। काम करें, ईयर लिखा, एक्स लिखा, X minus X bar, X minus X bar square, Y Y, Y का मतलब मार्केट, ठीक है सर। और ये एक्स और मार्केट को हमने मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया, ठीक है, डिवाइडेड बाय फाइव किया तो सर ये कोवेरियंस आ गया एक्स और मार्केट का 19.6%, कोई दिक्कत की बात नहीं। और हमने कोरिलेशन भी निकाल लिया और कितना आ गया 0.92, जो समझाने का मैं समझाऊँगा, ठीक है सर, यहाँ तक कोई दिक्कत। सर बीटा निकल सकता है कि बीटा भी निकल सकता है, और बीटा का पहला वाला फॉर्मूला कोवेरियंस एक्स और मार्केट, सॉरी निकालना है कि बीटा, यस सर तीन फॉर्मूले बोला था, ये डेरिवेशन करवाया था, मैं डेरिवेशन पे नहीं जा रहा हूँ। पहला वाला फॉर्मूला ये दिखाई दे रहा है आपको, yes sir, standard deviation of X divided by standard deviation of market into correlation X और मार्केट, कोई दिक्कत है क्या sir? Standard deviation of X निकला है कि हाँ ना बेटे निकला है ना 5.2, और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट भी निकला है क्या 4.05, और कोरिलेशन में निकला है कि यस, तो सर ये आ गया 1.192। फिर मैंने ये डेरिवेशन करवा के बताया, मैं डेरिवेशन पे फोकस नहीं कर रहा हूँ। ये कोवेरियंस है और स्टैंडर्ड मार्केट का वेरिएंस है, तो ये आ गया बीटा 1.19, तो ये भी है और एक तरीका है, ठीक है। डेरिवेशन करवाया था, मतलब नहीं, प्लीज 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 दो फॉर्मूले इंपॉर्टेंट वाले। सर बीटा का पहला फॉर्मूला है इस चेंज, मतलब standard deviation of stock divided by standard deviation of market into correlation. और सर दूसरा फॉर्मूला कोवेरियंस एक्स और market divided by variance of market, नीचे तो वेरिएंस ही आएगा। अब तीसरा इंपॉर्टेंट, यस सर हम तैयार। बेटे प्लीज यहाँ मुझे साथ चाहिए, वो, वो सीखना जरूरी है, शॉर्टकट है। सर कोवेरियंस एक्स और मार्केट ये कैसे आता है सर? ये ऐसे आता है ना बेटे, कोवेरियंस एक्स और मार्केट ये है, कोई दिक्कत है क्या? और नीचे क्या है सर? हालाँकि मैंने डिवाइडेड बाय फाइव किया नहीं है। और नीचे क्या है सर? वेरिएंस ऑफ मार्केट। और वेरिएंस ऑफ मार्केट कैसे आया जरा बताना।
प्लीज समझने की कोशिश करना, कुछ important. Sir variance of market ये है, कितना है 82। तो सर अगर हम डिवाइडेड बाय 5 नहीं कर रहे तो क्या दिक्कत है, 98 डिवाइडेड बाय 82 करेंगे तो क्या उतना ही आंसर आ जाएगा? कहाँ लगा है टेंशन, 98 डिवाइडेड बाय 82, यस सर 1.196। तो सर अगर मैं कहूँ x minus x bar y minus y bar आ गया ऊपर, इसका हालांकि समेशन भी आएगा, summation of x minus x bar y minus y bar और डिवाइडेड बाय 5 नहीं कर रहे क्योंकि दोनों में डिवाइडेड बाय। और सर ये क्या हो गया सर, नीचे क्या आ गया, नीचे आ गया y minus y bar square, ठीक, इसका क्या हो गया summation. Please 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 इसी को मैं लिखने की कोशिश, मैंने डिवाइडेड बाय 5 इसमें से डिवाइडेड बाय 5 हटा दिया, कोई दिक्कत है क्या? अब मैं कहता हूं यार ऐसा कर सकते हैं कि समेशन x को हम मल्टीप्लाई कर देंगे y के साथ, x और y मल्टीप्लाई ही तो हो रहा है, x और y को मल्टीप्लाई कर देते हैं सर, क्योंकि जोड़ना है ना यार, तो x और y को मल्टीप्लाई करके जोड़ देते हैं, ठीक है सर, ओके सर। और सर ये x बार और y बार इसको भी जोड़ना पड़ेगा, सुनना ध्यान से प्लीज, ये समझाया था डेरिवेशन, अभी यहाँ करवाना थोड़ा सा मुश्किल है पर फिर भी सुनो। ओके सर जोड़ देंगे। अब यार ये 17 है, 17 को 5 बार जोड़ो, 17 प्लस 17 प्लस 17 प्लस 17 प्लस 17, यार पागलपन है सर, 17 इंटू 5 कर दो ना, यस। तो सर सत, मैं कुछ कर नहीं रहा हूं, मैं कर रहा हूं समेशन और एक्स वाई कर दिया, X Y minus N X bar और वाई बार कर दिया, बात वही कर रहा हूं, ऊपर वाला यही आएगा, 98 ही आएगा। समेशन एक्स और वाई, एक्स वाई का समेशन क्यों किया, क्योंकि सर एक्स अलग आएगा और वाई अलग आएगा, दोनों को मल्टीप्लाई करके जोड़ना है, ठीक है। लेकिन मेरा क्वेश्चन है कि इसमें सम क्यों नहीं कर रहा हूं, क्योंकि सर एक्स बार हर साल का उतना ही आएगा, इसलिए एन से मल्टीप्लाई किया, ठीक, ओके। और सर इसको भी फिर वैसे ही करोगे, इसको भी वैसे ही करो sir, summation of Y square minus N Y bar square, ऐसा कुछ फॉर्मूला बनेगा। अब आते हैं फॉर्मूले, कहाँ है फॉर्मूला, ये समेशन ऑफ एक्स और market minus N X bar market, बस हो गया खत्म। इट मीन्स अगर आपको स्पीड से काम करना तो आप ऐसे भी कर सकते हो, फिर आपकी मर्जी। सर ईयर लिखा, एक्स लिखा, उसको जोड़ दिया और वो 17, ऐसे ही एम लिखा, वाई बार आ गया 18, वाई बार कैसे आया, और एक्स और एम को मल्टीप्लाई करके टोटल मार दिया और एम स्क्वायर करके टोटल मार, जो जो मुझे लगेगा। ओके सर, फॉर्मूला मैं समझा चुका हूं, बस पुट करना है। तो समेशन ऑफ एक्स एम का समेशन है ये 1628, एक ही बार समझा रहा हूं, आगे नहीं समझाऊंगा, ठीक है सर। और सर 17 इंटू अठारह इंटू पाँच क्योंकि आपको पता है अच्छे से, और एम स्क्वायर का समेशन किया तो 1702, और 18 स्क्वायर और इंटू क्या किया 5, आंसर तो उतना ही आएगा 98 डिवाइडेड बाय 82।
ओके सर, और ये फॉर्मूला कब लगेगा? जब एक्स पोस्ट डेटा दिया हो तभी लगेगा। एक्स एंटी डेटा मतलब प्रोबेबिलिटी दिया तो ये फॉर्मूला नहीं लगेगा। सर ये फॉर्मूला याद करना जरूरी है कि बिल्कुल जरूरी नहीं है, छोड़ सकते हो। मैं तो एक ही फॉर्मूला मुझे याद रहता, कौन सा वाला सर? स्टैंडर्ड है, ये वाला फॉर्मूला भर याद रहता, स्टैंडर्ड डेविएशन वाला, ये वाला हो जाएगा। हाँ बोलो यार, पंद्रह मिनट खराब कर चुका हूँ मैं इसमें। ओके सर आगे चले। अब ये क्वेश्चन है टी वाई के nine, page number six point six. आपको सिक्योरिटी दिया है एफ, ओके, और पी को बोला है उसने मार्केट, इसको मैं मार्केट बोल सकता हूँ, यस, ये इसको वाई भी बोल सकता हूँ। और ईयर नहीं दिया, क्या दिया है? प्रोबेबिलिटी। और आपको निकालना expect return, market, covariance, correlation और बीटा निकालना है। और बीटा का कौन सा वाला फॉर्मूला लगाना, दो ईयर वाला तो फॉर्मूला लगेगा ही नहीं इसमें। तो सर इसमें कौन सा वाला फॉर्मूला लग सकता है? दो फॉर्मूले हैं, एक तो standard deviation of X, standard deviation of market into correlation X और मार्केट, ये लगा दीजिए, आंसर निकाल लीजिए। प्रोबेबिलिटी वाला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन होमवर्क है। सर मॉड्यूल का क्वेश्चन होमवर्क दे रहा भाई, कर लो ना यार, कितना टाइम लगेगा, सेम है। अ, सर अगर हमको प्रैक्टिस करना तो प्लीज़ कर लेना, प्रैक्टिस करना है तो कर लेना, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है जी। ओके सर चले आगे, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये भी टी वाई के टेन है, पेज नंबर सिक्स पॉइंट सिक्स। अब सर यहाँ जैसे ईयर दिया एक दो तीन, एक दो तीन, और सर ये है मार्केट, ये है एक्स, मान लो ये है एक्स, और ये क्या है मार्केट, और एक्स कितना है, एक्स तेरह, इलेवन पॉइंट फाइव और नाइन पॉइंट एट, और सर मार्केट कितना है बारह, ग्यारह, नौ। तो क्या हम वो वाले फॉर्मूले से कर सकते हैं, एक्स एम और एम स्क्वायर कर सकते हो? बिल्कुल, बीटा वही आ जाएगा। तो पहले एक्स और मार्केट मतलब बीटा ए, इसका बीटा निकल जाएगा, फिर इसका बीटा निकल जाएगा, ठीक है, टाइम पास नहीं करना है। तो ये भी मैंने आपको होमवर्क दिया था, होमवर्क कर लेना। अगर चाहते हो कि मॉड्यूल का क्वेश्चन करना तो ये दोनों ही क्वेश्चन कर लोगे तो आपके लिए अच्छा, ठीक है। वैसे भी मैंने क्लास में भी होमवर्क दे रखा तो आप समझदार हो कि मैं अगर Revision में ये करवाऊँ तो शर्म आनी चाहिए आपको भी मुझे। सर ये, ये कट कर दो, रिपीट क्वेश्चन है, नहीं भी करोगे तो चल जाएगा। प्रोबेबिलिटी है और मार्केट है और आपसे बीटा पूछ रहा है, कट कर सकते। मैंने यहाँ करवाने की कोशिश किया, बच्चों ने किया भी था, आप इसे कट कर सकते। ओके।
अब इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बीटा का कैलकुलेशन सिंपल है, बीटा का मैंने फॉर्मूला एक्सप्लेन कर दिया, दैट्स इट। अब हम आगे चल रहे हैं और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक बीटा मैनेजमेंट, ठीक है। बीटा मैनेजमेंट टोटल मिलाकर दो जगह है, यहाँ भी है और डेरिवेटिव्स में। यहाँ जो है यहाँ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सर बीटा मैनेजमेंट है क्या, बस इतना बता दो भाई। CAPM यही तो कह रहा था कि यार पहले बीटा पता करो कि यार मार्केट के गिरने से या मार्केट के अप डाउन होने से स्टॉक पे कितना फर्क पड़ता है। सर पता कर लिया और बोले जैसे ही पता हुआ तो अब जैसे बीटा पता लग गया यार आपने एक पोर्टफोलियो बनाया जिसमें स्टॉक ए भी है, बी है, सी है, डी है, किसी का बीटा ज्यादा है, किसी का बीटा कम है। आपको ऐसा लग रहा है कि मार्केट बढ़ना चाहिए तो सर पोर्टफोलियो का बीटा क्या होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए, ताकि अगर मार्केट बढ़े, आपको लग रहा है कि मार्केट बढ़ेगा बढ़ेगा तो भाई आप पोर्टफोलियो ऐसा रखो जिसका बीटा ज्यादा हो, हम बढ़े तो खूब बढ़े। अच्छा सर, और सर अगर हमको ऐसा लग रहा है कि मार्केट कम होना चाहिए तो आपके पोर्टफोलियो का बीटा कम रखिए, कम, क्योंकि उधर तो डूबने वाले हो तो इधर मत डूब जाना, मार्केट तो जाने वाला है, तो भाई थोड़ा कम रिस्क लो ना यार। यस, इसी का नाम है बीटा मैनेजमेंट। तो सर बीटा कम या ज्यादा कैसे कर सकते हैं, दो तरीके हैं। पहला तरीका यार एक स्टॉक को बेचो जिसका अगर आपको बीटा कम रखना है तो ऐसा स्टॉक जिसका बीटा ज्यादा उसको निकाल दो, और ऐसा स्टॉक जिसका बीटा कम है उसको अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड कर दीजिए। दूसरा किसकी मदद से, रिस्क फ्री। इसका मतलब सर अगर आपको लग रहा है कि मार्केट पोर्टफोलियो का बीटा कम रखना है हमको, तो एक काम करो ना यार, जो आपका रिस्क फ्री स्टॉक है अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड करो, क्योंकि रिस्क फ्री का बीटा तो जीरो होता है। या तो फिर आपको बीटा बढ़ाना है तो रिस्क फ्री से बोरो करो, ये समझाना है बस, रिस्क फ्री बोरो वाला टेंशन वाला है। और तीसरा बीटा मैनेजमेंट करते स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर के थ्रू, वो यहाँ नहीं है, वो डेरिवेटिव्स। तो यही बातें मैंने यहाँ लिखवाया हूं, पढ़ लोगे। रिस्क फ्री के थ्रू एक स्टॉक को रिप्लेस करके दूसरा स्टॉक, और तीसरा स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर जो कि हमको कहाँ पढ़ना है, डेरिवेटिव्स। एक क्वेश्चन उठाया था मैंने, क्वेश्चन नंबर तो एग्जाम्पल है तो एग्जाम्पल देख ले क्या। टोटल मिलाकर चार स्टॉक्स है, इन्वेस्टमेंट है और बीटा दिया, क्या पोर्टफोलियो बीटा निकल जाएगा? बहुत आसान है सर, आराम से निकल जाएगा। पर पोर्टफोलियो बीटा मांग नहीं रहा है, वो आपसे मांग रहा, मान लो, हाँ जी, मान लो आर एफ है और आर एम है, और आपसे हर एक स्टॉक का रिटर्न मांग रहा है, तो निकल जाएगा आराम से। Yes sir, security market line से निकल जाएगा, ठीक है। अब आपको पोर्टफोलियो का रिटर्न निकालना तो वेटेड एवरेज, भाई ए से कितना कमा रहे हो सर, 16.5, कितना लगाकर, साढ़े चार लाख रुपए, ओके। तो इस हिसाब से ये पोर्टफोलियो का रिटर्न आ जाएगा। और पोर्टफोलियो बीटा कैसे निकलेगा सर, हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न मालूम है, ये निकाला है हमने सर, आर एफ मालूम है, R M minus R F मालूम है, तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकल जाएगा। ये एक तरीका है। पर दूसरा सबसे सिंपल तरीका है बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकालने का, मालूम है क्या है सर? ये इन्वेस्टमेंट दिया है और ये बीटा दिया है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल दीजिए। ओके, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, सबसे अच्छा तरीका। और इस एग्जाम्पल में जो मैं करवाने जा रहा हूं उसमें मैंने ऐसे किया, आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं। अमाउंट दिया है, बीटा दिया है सर, मल्टीप्लाई करेंगे, टेबल बनाया इंस्टीट्यूट ने, सुनना ध्यान से, आईसीएआई इस टाइप के क्वेश्चन में टेबल बना के कर रहा है, तो प्लीज शॉर्टकट मत मारना, हालांकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएगा तो मजा आ जाएगा। तो सर ये आ गया मेरा बीटा ऑफ पोर्टफोलियो 1.241। याद रखना, तैयार हो जाओ, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा परसों, उसके लिए तैयार रहना, ठीक है। ओके, तो सर बीटा ऑफ पोर्टफोलियो आ गया कि यस। अब क्या बोल रहा है, अगर हमको 3 लाख रुपए रिस्क फ्री में इन्वेस्टमेंट कर दे तो बताइए बीटा ऑफ पोर्टफोलियो क्या होगा। प्लीज ध्यान से समझना मेरे, प्लीज, यहाँ यहाँ खेल है। पूरे पोर्टफोलियो चैप्टर में एक ही कॉन्सेप्ट चलता है, हम कभी भी अपने पोर्टफोलियो से छेड़छाड़ नहीं करेंगे। This is most important, please. हम कभी भी अपने पोर्टफोलियो से छेड़छाड़ नहीं करेंगे। It means अभी हमारा पोर्टफोलियो 12 लाख रुपए है तो वो 12 लाख ही रहेगा। अच्छा, और सर रिस्क फ्री में लगाएंगे, ये 12 लाख को ऐसे ही रहने दो, इसमें से कुछ बेचेंगे नहीं अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं कहा तो। रिस्क फ्री के साथ जब भी सुनना सुनना बेटे, अभी तक ये हुआ है, अगर लैंग्वेज अलग हो तो वो अलग बात है, अगर 12 लाख है तो 12 लाख ही रहेगा, हम अपना एग्जिस्टिंग स्टॉक कभी भी नहीं बेचेंगे। और अगर रिस्क फ्री में इन्वेस्टमेंट करना है तो हमारे अपने पास का पैसा इन्वेस्टमेंट करना। देखिए ओके, ये वाला क्वेश्चन कर रहे थे, ओके, और हमें 3 लाख इन्वेस्टमेंट करना कहाँ है, रिस्क फ्री, और रिस्क फ्री का बीटा क्या होता है, जीरो। तो बताओ बीटा ऑफ पोर्टफोलियो क्या आएगा, ध्यान से देखना। एक मैंने एक्स लगाकर किया था कि यार 12 लाख है जिसका बीटा ये है, 3 लाख और आ गया, जिस टोटल मिलाकर पोर्टफोलियो कितने का हो गया 15 लाख, तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो आ गया 0.993। सर आईसीएआई कैसे कर, अच्छा दूसरा क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन भी था यार, अब ध्यान से समझना, ये वाला इंपॉर्टेंट है, ये वाला, we want to reduce beta. अभी बीटा कितना है सर 1.241, तो 1.241। इस पे क्यों मेहनत करवा रहा हूँ, क्योंकि यहां से क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है।
सर आ गया 1.241, ठीक है। अब हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं बीटा 0.85 हो जाए, 0.85 हो जाए। तो बताइए हम रिस्क फ्री में कितना इन्वेस्ट करें कि हमारा बीटा 1.241 से 0.85 हो जाए घटकर। ओके सर, कैसे करना है? या तो एक्स लेकर कर लो या तो आईसीएआई जैसे करता है वैसे मैं दोनों ही समझाऊँगा। मेरी बात इतनी समझना, 12 लाख जो लगा हुआ है एबीसीडी में वो 12 लाख ही रहेगा, उसमें से बेचेंगे नहीं। It means देखो हमने कैसे किया है, एक्स लगा के, ये अच्छे से समझ में आता, 0.85। हाँ सर, टारगेट बीटा है 0.85। पहले से हमारा पोर्टफोलियो में 12 लाख लगा है, उसका beta 1.241 plus X into zero, X का क्या है, रिस्क फ्री में कितना इन्वेस्टमेंट कर, और 12 लाख प्लस एक्स, क्योंकि अब मेरा पोर्टफोलियो थोड़ा सा बढ़ गया, 12 लाख उधर लगा है और रिस्क फ्री में और लगाएँगे, तो उसके हिसाब से बताओ एक्स का वैल्यू कितना आया, पांच लाख बावन हजार। ठीक है, ये यूज नहीं करता इंस्टीट्यूट। इंस्टीट्यूट कहता है अगर हमें वेट ऑफ ए निकालना है तो target beta divided by beta of portfolio, target beta beta of portfolio. Sir formula कैसे बना वो समझा चुका हूँ, ये डेरिवेशन वगैरह करवाया। तो अगर उसके हिसाब से सोचोगे, ठीक से देखना बेटे, टारगेट बीटा कितना है 0.85 और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना है 0.241, तो ये आ गया 0.6841। It means हम ये कह रहे हैं कि 12 लाख तो ऑलरेडी लगा हुआ आपका, बेटे आप ध्यान देना प्लीज प्लीज प्लीज, तो 12 लाख तो ऑलरेडी लगा हुआ है, तो 12 लाख दो जगह होना चाहिए ना, तो 12 लाख मेरे किसके बराबर है सर? ये जो वेट निकला है ना, वेट, ये किसका वेट निकला है सर? ये 12 लाख का वेट निकला। अच्छा, मतलब सर 12 लाख कितना है? 0.6841, तो 12 लाख डिवाइडेड बाय 0.6841, तो टोटल यहां का आ जाएगा। सर ये थोड़ा टेक्निकल है, ये एक्स वाला अच्छा बेटे, एक्स वाले से काम नहीं चलेगा ना। मैं क्या निकाल रहा हूँ सर, 12 लाख को चेंज करना है कि नहीं करना है, पर उसका वेट तो निकाल चुके हैं हम लोग, कितना है 0.846849, तो यहां वाला फंड आ जाएगा कि आ जाएगा सर 12 लाख डिवाइडेड बाय ये करना, सिंपल यार सर जल्दी करवाओ, जल्दी ऐसा है कि आप ऐसे करोगे तो वेट निकलेगा और जो वेट निकला है इससे डिवाइड कर दोगे तो ये वाला वैल्यू हो जाएगा। अब 12 लाख और ये इन दोनों के बीच का डिफरेंस रिस्क फ्री आ जाएगा, that's it. यार टोटल 17 लाख खर्च करना, 12 लाख यहाँ लग चुका, बाकी यहाँ लग जाएगा, that's it. आप ऐसे ही करो, ठीक है सर।
ये वाला काम का नहीं है, प्लीज इस पे ध्यान मत देना। ये जब डेरिवेटिव करवाऊंगा ना तब, जिसमें एग्जिस्टिंग स्टॉक को बेचोगे और रिस्क फ्री लाओगे, इसकी बात अभी मैं नहीं करूँ, ठीक है, कंफ्यूज हो जाओगे। तैयार हो? हाँ बोलो। हाँ सर, ठीक है। पोर्टफोलियो बीटा निकालना, क्या निकाल लोगे? बिल्कुल आसानी से सर, पोर्टफोलियो बीटा निकल गया समझ लो। अब पढ़ते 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 sir, suppose we want to replace security C with new security D, जिसका बीटा है 1.25, कैलकुलेट बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। ये सिंपल है, एक स्टॉक, यहाँ रिस्क फ्री वाली बात नहीं है सर, एक स्टॉक को बेच रहे जिसका नाम क्या है सी, इसमें पैसा कितना लगा 3 लाख। तो देखो मैंने कैसे किया, 8 और 4 12 और 3 15 लाख पहले से है सर, उसका बीटा है 1.93। इसमें से हम बेच देंगे कौन सा स्टॉक, सी, 3 लाख जिसका बीटा है 3, और ले आएंगे वो जो बेचोगे ना आप सी, उसका पैसा लगाओगे कहाँ, बोले ऐसे स्टॉक में लगाएंगे जिसका बीटा 1.25 है। तो बताओ इससे बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना जाएगा, 1.583। सिंपल था। Suppose we want to replace security C with new security जिसका लोअर बीटा है, ताकि मेरा बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना आना चाहिए 1.75, बस एक्स लेकर कर लो तो 1.75 ये ठीक है, ये भी ठीक है, 3 लाख इंटू इसको एक्स ले ली, ये नहीं पता, लेकिन हमारा टारगेट बीटा 1.75 हो जाएगा। ये सिंपल था। हमारे एग्जाम में जनरली कौन सा आता है, रिस्क फ्री वाला आता है, तो बस उसको अच्छे से करना। ओके सर, ये वाला एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, तैयार हो? Okay, suppose there are 3 stocks, 2 lakh 2 lakh 1 lakh, और बीटा दिया क्या, पोर्टफोलियो बीटा यू निकल गया सर, ये निकल गया पोर्टफोलियो। ये वाला point important. Suppose we want to increase beta 1.9, sir ये टारगेट बीटा हो गया, then how much amount should be invested अब, और रिस्क फ्री जब भी आएगा मैंने एक फॉर्मूला दिया है। ओके सर, वेट निकालना, target beta divided by beta of portfolio. मैं एक्स वैक्स के चक्कर में नहीं पड़ रहा हूं, तो सर ये आ गया 1.1176, इतना हो गया। ओके, फिर मैं क्या करता हूँ, 2 2 4 और 1 5, सर 5 लाख ये लगा है, इसको तो छेड़ेंगे नहीं, और इधर रिस्क फ्री का निकल जाएगा, और जो भी आया था आपने कहा इसको डिवाइड कर देना 1.1176, बोला, ऐसा बोला था ना, हाँ सर आपने ऐसे ही बोला था, तो 5 लाख डिवाइडेड बाय 1.1176, तो सर ये आ गया कितना, 447387, और माइनस 5 लाख, सर ये तो माइनस में आ जाएगा, आ जाने दो, माइनस आ गया 52612, माइनस का मतलब मैंने क्या बताया था, बोरोइंग। कुछ नहीं करना भाई, ये निकालना और इसको इससे डिवाइड कर देना, दैट्स इट। चेक करो, वही मैंने किया होगा। <coughs> सर आपने एक्स लेकर भी किया, ठीक है।
अब छोड़ दीजिए एक्स को, जैसे बताया ये किया, यहाँ 5 लाख आ गए हैं, ये वाला फाइनल है भाई, इसको चेंज मत करना। मैंने और एक्सप्लेन किया बहुत सारी चीजें, ये सब पोर्टफोलियो में पढ़ना, ये यहाँ नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें एक ऐसा भी आएगा कि एग्जिस्टिंग स्टॉक को बेचना है, डिस्पोज्ड ऑफ करना, उसकी जगह रिस्क फ्री वाला, यहाँ हम बात नहीं करेंगे, कंफ्यूज हो जाओगे आप। सर क्लास में तो करवाया था भाई, क्लास अलग बात है ना यार, क्लास हो चुकी है, अभी मुझे कंफ्यूज नहीं करना आपसे। चले बनाए क्वेश्चन, यस। तो एक ऐसा क्वेश्चन जो सी ए सी एम है, मतलब सर टी वाई के 36 पेज नंबर 6.76, नंबर ऑफ शेयर्स दिया, मार्केट प्राइस दिया, बीटा दिया, तो क्या पोर्टफोलियो बीटा निकल जाएगा? यस सर, 1.108, कोई दिक्कत? अगर पीएम को रिड्यूस करना 0.8 टारगेट बीटा, तो सर आपने बताया था 0.8 target beta divided by beta of portfolio, beta of portfolio निकला था 1.108, बिल्कुल, तो ये आ गया 0.7220। फिर सर आपने बताया था जो है उसको डिवाइड इससे कर देना, तो ये आ जाएगा टोटल, टोटल, और इसमें से 12 लाख तो आप लगा चुके हो पोर्टफोलियो में, तो बचा हुआ क्या आ जाएगा? रिस्क फ्री, बिल्कुल सिंपल। दूसरा टारगेट बीटा कितना रखना है हमको सर? 1.2, तो वही फॉर्मूला। अच्छा इंस्टीट्यूट क्या करता है सुन लो भाई, नंबर दिलवाने हैं मुझे। जब ऐसा निकल जाता तो आईसीएआई और एक काम करता, वापस ये टेबल बनाता वापस, और उसमें इधर रिस्क फ्री भी डाल देता है, और फिर बीटा निकालता है। अगर देखोगे ना सॉल्यूशन बुक है ना आपके पास, बुक में देखोगे तो आपको दिख जाएगा। और फिर बीटा कितना आ जाता है 0.8, क्योंकि टारगेट बीटा 0.8 है, 0.8 ही आना है। तो प्लीज आप भी बना लेना अगर ऐसा कुछ, टाइम पास, टाइम पास डिस्कस किया था। तो दूसरे में टारगेट बीटा रखना है 1.2, तो ये आ गया वेट। फिर मैंने कहा 12 लाख को इससे डिवाइड कर देना, ये आ गया ओके। तो स्टॉक में पैसा कितना लगा हुआ है? 12 लाख, ठीक है सर। और ये, ये आ जाएगा डिफरेंस, या फिर 12 लाख को सीधा ये माइनस कर देना तो डिफरेंस आ जाएगा, माइनस में आएगा तो बोरो कर लोगे। हाँ सर अच्छा क्वेश्चन है, मैं जानता हूँ अच्छा क्वेश्चन, ओके। और फिर वही टेबल बनाएगा। क्वेश्चन नंबर 26, टी बाई के 25, पेज नंबर 6.72। देखिए यस तो भाई 520 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट है, ठीक है सर। अमाउंट दिया है 60 लाख, 80 लाख, 100 लाख, 120 लाख, 160 लाख, और बीटा दिया point five, one, point eight, one point two, one point five. इसको मैंने आगे करवाया भी हूँ वैसे, 26 आगे करवाया हूँ ना सर, यस। आगे वाला देखते हैं ना, टी वाई के 16 पे जाओ। 26 को मैं यहाँ काट रहा हूँ क्योंकि आगे मैंने करवाया हूँ, मतलब टी वाई के 25 आगे मिलेगा आपको। ये आ गया टी वाई के 25 यहाँ है एक्चुअल, ठीक। उसको बाद में पढ़ लेंगे, पहले इसको समझ लेते हैं। सर टी वाई के 27 में क्या था? कुछ नहीं था भाई, बीटा दिया है, इन्वेस्टमेंट अमाउंट दिया है, और हमें क्या निकालना, पोर्टफोलियो बीटा। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपसे ना निकले। और आर एफ दिया है, आर एम दिया, तो इनको यूज करके पोर्टफोलियो का रिटर्न निकाल लेना। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, ए, AFM के मॉड्यूल में डाला हुआ है। वापस आ रहा हूँ इसी क्वेश्चन पे, टी वाई के 25 चल रहा था। तो लिखा गया था कुछ नहीं भाई, 520 लाख रुपया इन्वेस्टमेंट किया है, अमाउंट दिया है, कितना रुपया किस में लगाया और उसका बीटा दिया हुआ है। You are required to advise Mister Fedov in regard to the following capital asset. सबसे पहले आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है, और किसका निकालना है, पोर्टफोलियो। आर एफ दिया है और आर एम दिया है, तो एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो तो निकल जाएगा। यस सर, उसके लिए क्या सबसे पहले बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकालना पड़ेगा? यस। और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना आया था पता नहीं, जो भी आएगा आप कर लेना। अब ये वाला पॉइंट क्या बोल रहा है बच्चों का, बस ये कहना, एडवाइस कीजिए अगर आप एक सिक्योरिटी है जिसका नाम है बैटर, उसकी जगह अगर आप निफ्टी में पैसा डालना चाहिए कि नहीं डालना चाहिए। वैसे तो निफ्टी जो है वो डाइवर्सिफाइड है, निफ्टी में 50 कंपनी तो डालना चाहिए, लेकिन उनका ये कहना है कि देखो ना यार, बैटर जो है ना उसका बीटा क्या है, 1, और निफ्टी का बीटा तो 1 होता ही है, मार्केट का बीटा तो 1 ही होता है, तो रिप्लेस करने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि दोनों से सेम रिटर्न आई। वही बात उन्होंने लिखा, ठीक है, ओके सर, क्योंकि इसका भी बीटा 1 है और मार्केट का भी बीटा 1 ही होता है, निफ्टी का बीटा। ठीक है सर, चले आगे। यस सर, चलो जी आगे देखते हैं क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपके AFM मॉड्यूल का तो नहीं है, पर क्वेश्चन बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मतलब ऐसे ही क्वेश्चन मॉड्यूल में भी है, पर वो नहीं करवाऊंगा, पर ये क्वेश्चन पक्का करवाऊंगा क्योंकि क्वेश्चन बहुत अच्छा है।
बोल रहा तीन करोड़ है भाई हमारे पास और बीटा दिया हुआ है, ठीक है। और कितनी कंपनी दिखाई दी? एक दो तीन चार पाँच। प्लीज अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे से करना। लिखा Messrs Siri limited invest equal amount in all security, सब में बराबर बराबर, तो बताओ बीटा ऑफ पोर्टफोलियो क्या आएगा? डिवाइडेड बाय जो भी बीटा ना, डिवाइडेड बाय फाइव भी कर सकता हूँ, टेबल से भी कर सकता हूँ, टेबल से किया और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो आ गया पॉइंट नाइन। ठीक है, यहाँ तक इसमें कुछ विशेष बात नहीं थी। सर पॉइंट नंबर टू क्या है? वो बोल रहा है कि अगर श्री इन्वेस्ट करता है पंद्रह percent, fifteen percent of its investment in S limited, इसमें fifteen percent, fifteen percent P limited में, टेन परसेंट सी लिमिटेड में, and the balance in equal amount in the other two security, equal amount लगाना बची हुई, तो what is the beta of portfolio? ये भी टाइम पास हो गया। तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना जाएगा? One point one five five. यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं। पॉइंट नंबर थ्री मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आया। सपोज बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकला point nine, if the expected, sir R M दिया था ट्वेल्व परसेंट, ठीक है, आर एम दिया था ट्वेल्व परसेंट, और सर बीटा कितना दिया है? वन, आर एम दिया है ट्वेल्व परसेंट और बीटा दिया है one. What will be the portfolio expected return in each of the following situation? Sir वैसे तो इक्वेशन बनता आर एफ प्लस पोर्टफोलियो का रिटर्न निकालना, पोर्टफोलियो का रिटर्न। अब यार वैसे तो R F plus beta R M minus R F होता है, इंस्टीट्यूट ने कहा कि आर एफ तो दिया नहीं है, तो अब उन्होंने देखो ना कैसे दिमाग चलाया। सर सुनो, मार्केट का रिटर्न कितना है? बोले बारह, और पोर्टफोलियो कितना है? नाइन। तो मार्केट के रिटर्न को बीटा से मल्टीप्लाई कर दिया, पॉइंट नाइन से मल्टीप्लाई कर दिया। बोले यार मार्केट जितना रिटर्न कमाएगा ना उसका पॉइंट नाइन ही, क्योंकि यार अगर मार्केट बढ़ेगा तो ये भी तो बढ़ेगा, पर ज्यादा से नहीं, पॉइंट नाइन से। तो उन्होंने एक फॉर्मूला दे दिया R M into beta of portfolio, बिल्कुल गलत है। R M into beta of portfolio गलत है, लॉजिक ही नहीं है। इलेवन पॉइंट सेवन सिक्स, और अगर बीटा ये है तो बारह into one point five, thirteen point eight six. It means अगर आर एफ नहीं दिया है तो उन्होंने R M into beta of portfolio से निकाल लिया। अच्छा मैं बोलने वाला था कि एक क्वेश्चन ना लास्ट डे रिवीजन आपको देखना ही पड़ेगा। यस सर, कौन सा क्वेश्चन था वो? ये वाला क्वेश्चन था क्या? हाँ ये वाला क्वेश्चन बेटे, ये एल डी आर है मेरी नज़रों में, आपको ये क्वेश्चन देखना पड़ेगा। सर इससे पहले कोई ऐसा क्वेश्चन था? इससे पहले कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं था। बीटा का कैलकुलेशन वैलकुलेशन तो वो हो जाएगा, पर ये क्वेश्चन आपको लास्ट में देखना पड़ेगा। मैं जानता हूँ सारे क्वेश्चन नहीं देख पाओगे, पर ये वाला क्वेश्चन आपको देखना पड़ेगा।
इस क्वेश्चन की बात कर रहा था, इसमें कोई दिक्कत नहीं थी, इसमें कोई दिक्कत नहीं थी, बस उन्होंने वो करता क्या है, वो आर एफ नहीं दिया तो R M into beta of portfolio निकाल करके एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लेते। ठीक है, पॉइंट नंबर फोर क्या बोल रहा है, If the company changes its policy to invest any three security with a minimum of 20% in each of these three security to diversify risk. वो आपसे ये कह रहा है कि यार देखो ऐसा है कि हम अपनी पॉलिसी चेंज कर सकते हैं, हम किसी, हम मिनिमम 20% तो तीन स्टॉक में लगाएँगे, लगाएँगे मिनिमम 20। तो बताइए आप एडवाइस कीजिए कंपनी को कि कौन से सिक्योरिटी में पैसा लगाना चाहिए मैक्सिमाइज द रिटर्न, ताकि रिटर्न मैक्सिमाइज हो। ये कैसे बता सकते हैं आप, ये तो बताइए ना। वो पूछ रहा है कि कौन से स्टॉक में पैसा लगाए, ऐसे स्टॉक जिसमें बीटा ज्यादा है या ऐसा स्टॉक जिसमें बीटा कम है। तो भाई आप ये तो बताओ मार्केट किधर जाने वाला है। वो बोल रहा है अगर मार्केट बुल फेज में जाता है तो सर, अगर मार्केट बुल में जाता है ना तो हम ऐसे स्टॉक में सबसे ज्यादा पैसे लगाएँगे जिसका बीटा ज्यादा हो। मार्केट उठेगा तो हमारा पोर्टफोलियो जबरदस्त उठना चाहिए। तो सर सबसे ज्यादा अगर मुझे पैसा लगाना है तो इसमें लगाऊँगा, डी में कितना परसेंट, क्योंकि 20-20 तो लगाना पड़ेगा, तो बचा हुआ 60% मैं इसमें लगा दूँगा। इसके बाद सर इसमें लगाएँगे, इसके बाद इसमें लगाएँगे। आप समझ ही गए हो क्या कहना चाहते हो। और वो बोल रहा है कि मान लो एक्सपेक्ट रिटर्न है 10% मार्केट का, तो पहले बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकालोगे। इट मीन्स मैं बता दूं आपको, तो मैंने क्या किया, सबसे ज्यादा पैसा कहाँ, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कहाँ है, ये आगे हो, तो इसमें 60% लगाया, बाकी 20-20% तो 1.72 आ गया। और फिर expected return of portfolio R M into beta of portfolio 17.2%। ज़्यादा नॉलेज ज्ञान नहीं चाहिए आपका कि नहीं सर वो तो बढ़ रहा है तो बढ़ने पे कुछ नहीं, सीधा ये इंटू बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। और सर अगर बियरिश फेज है तो बियरिश फेज है तो सबसे ज़्यादा ऐसी जगह पैसा लगाना जिसका बीटा सबसे कम हो, तो ये आ गया। और आर एम कितना है, माइनस फाइव है, याद रखना क्वेश्चन में माइनस फाइव है, इंटू बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और आपको जो AFM में दिया हुआ है ना, उस क्वेश्चन में लिमिटेड चीज है, उस क्वेश्चन में 3 ही पॉइंट दिया था, इसमें 5 पॉइंट्स। ओके सर, तो प्लीज कर लेना। क्वेश्चन नंबर 32 भी आरटीबी का क्वेश्चन डाला, पर क्वेश्चन वैसे ही है, पर अच्छा क्वेश्चन है। पहला पॉइंट तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं सर। क्या बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकल सकता है? निकल सकता है सर। बीटा दिया है, परसेंटेज ऑफ होल्डिंग दिया, आर एम दिया, आर एफ दिया, you require to calculate the following suggested portfolio. पहला सर कितना कितना लगाना है, ये तो लगा हुआ, कितना कितना लगाना है।
तो सबसे पहला पोर्टफोलियो बीटा निकाला गया के लिमिटेड, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाला गया 1.40। ये है मिस्टर ए एक लाख के लिमिटेड, और जिसका बीटा कितना 1.40। मैं पढ़ रहा हूँ, मैं शुरू से नहीं पढ़ा था पर पढ़ना जरूरी है। सर बीटा कितना दिया है 1.40, टाइम का थोड़ा सा इश्यू है। और सर ये फाइनेंशियल एडवाइजर ने कहा कि आप इतना इतना पैसा लगा दीजिए, ठीक है। You are required to calculate the following for the present investment and suggested portfolio. तो प्रेजेंट इन्वेस्टमेंट के हिसाब से पहले बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकालेंगे, ठीक है सर। और ये निकला हमारा बीटा ऑफ पोर्टफोलियो, और बीटा ऑफ कंपनी कितना है 1.40, और उसके हिसाब से हमने 1.40 के भी हिसाब से निकाल लिया, ठीक है। सामने वाला जो बोल रहा के लिमिटेड बीटा ऑफ कंपनी कितना 1.40 के हिसाब से निकाला, और हमने जो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाला था उसके हिसाब से भी हमने निकाला। तो एक्सपेक्टेड रिटर्न हमने दोनों के हिसाब से निकाल लिया, कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ाओ। What is the expected return based on CAPM if market goes up by 2.5%? Market 2.5% से बढ़ जाता है। आईसीएआई ने कुछ नहीं किया, जो 12% है उसमें 2.5 जोड़ दिया और आरएम को 14.5 लिख दिया और काम कर दिया। बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कौन सा रखा? बीटा ऑफ पोर्टफोलियो ये रखा, दोनों तरह से निकाला, बस आरएम को 14.5 कर दिया। अच्छा मार्केट गोज डाउन कर दिया तो फिर 2.5 यहाँ 9.5 किया और फिर आंसर निकाला। और फिर लिखा था अगर मार्केट माइनस टू पॉइंट फाइव हो तो यहाँ माइनस टू पॉइंट फाइव कर दिया और आंसर निकाल लिया। मतलब सर जबरदस्त टाइम पास है, यस हो जाएगा, ठीक है। और बोला क्या अच्छा है तो ये आप बता दोगे। क्वेश्चन नंबर 32, हालांकि ये क्वेश्चन AFM मॉड्यूल का नहीं, ये तो रिपीट क्वेश्चन है, इसको कट कर दीजिए, ये तो रिपीट हो गए। ये वाला क्वेश्चन 25 ना आपके AFM मॉड्यूल का है, टी वाई के 23 6.71, सेम क्वेश्चन है। तो सर इसको अगर हम कट कर दे तो चलेगा? यस, इसमें तीन ही पॉइंट है, जबकि इससे पहले जो क्वेश्चन कराया उसमें तो ज़्यादा पॉइंट्स थे। इस क्वेश्चन को सर कट कर दे तो चलेगा? बिल्कुल, क्वेश्चन नंबर 30 कट कर दीजिए। अब थोड़े ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं अजीब टाइप के क्वेश्चन। ओके सर, तो क्या लगता है हो जाएगा ढाई घंटे में? तीन घंटे जाएगा, पर जाने दो। अब यार इन क्वेश्चंस में, ये क्वेश्चंस, अ, आपके मॉड्यूल का है तो प्लीज़ टी वाई के 28 दिख रहा है, अब ध्यान से देखना। ऐसे क्वेश्चन परेशान करते हैं, मतलब मैं ऐसे क्वेश्चन को रटने वाले क्वेश्चन बोल।
सर तो ये एलडीआर में डालोगे क्या? इसको एलडीआर में क्या डालना है यार? देखो ये कंपनी दिया है, इसमें कॉस्ट दिया है, डिविडेंड दिया है और मार्केट प्राइस दिया है और बीटा भी दिया है। रिस्क फ्री रेट है पंद्रह परसेंट, सर आर एफ दिया है। Calculate expect return in each using CAPM. हमको एक्सपेक्ट रिटर्न निकालना तो सर हमको आर एफ चाहिए, मालूम है sir, R M minus R F, beta तो दिया है, मुझे हर एक कंपनी का निकालना है, किसको यूज करके, सी ए पी एम को यूज करके निकाल सकता हूं। बीटा दिया भी है पर आर एम नहीं दिया, तो आर एम निकाले तो कैसे निकाले? तो उन्होंने कहा कि यार ये सब मिलाकर आर एम है, मानना पड़ेगा, रटना पड़ेगा इस क्वेश्चन को, ये रटने वाला क्वेश्चन। तो इन्होंने सबसे पहले आर एम कैसे निकाला, बोले देखो यार ये डिविडेंड दिया और ये प्राइस दिया, तो इन सबको जोड़ दिया, ये आ गया पी जीरो, इन सबको जोड़ा तो ये आ गया डिविडेंड, इन सबको जोड़ा तो ये आ गया पी वन, और P one minus P zero plus dividend divided by P zero into hundred, तो आ गया fifteen point eight eight percent. और fifteen point eight eight percent को क्या मान लिया उन्होंने कि यही है आर एम, और एक बार आर एम निकल गया तो हर एक स्टॉक का रिटर्न तो निकल ही सकता। और फिर बोलता है रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो बोलता तो हंड्रेड परसेंट वेटेड एवरेज ही होता यार, पर वो बोलता नहीं सिंपल एवरेज कर लो, पोर्टफोलियो का सिंपल एवरेज, तो दिस डिवाइडेड बाय फोर किया, दैट्स इट। इस क्वेश्चन में रटने वाला क्या है, सभी चीज रटने वाली, आर एम निकालने का तरीका ही गलत, पर इसको याद करना पड़ेगा। ओके टी वाई के twenty eight page number six point seven three, twenty one cut करवा दिए क्योंकि ट्वेंटी वन आगे कवर करवाया हूँ मैं। तो ये जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, तो कुछ खास बात है कि कुछ खास बात नहीं, सेम क्वेश्चन है भाई, वही सारा काम करना है। ओके सर, सारा काम करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, आर एम निकाल लो, आर एफ दिया हुआ है, और फिर ठीक है सर, सर एवरेज रिटर्न बोला है तो सिंपल एवरेज ही निकालेंगे कि आप वेटेड एवरेज भी निकाल सकते हो, पर क्योंकि सिंपल एवरेज ही किया तो इसमें भी हम सिंपल एवरेज ही, ये भी होमवर्क है, कट कर सकते हो, होमवर्क है, कट कर दीजिए। हालांकि टी वाई के twenty seven page number six point seven three, इसको कट कर दो, रिपीट क्वेश्चन है सर। इस क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है। इसमें सर कॉस्ट दिया है, डिविडेंड दिया है, मार्केट दिया है, बीटा दिया है। सर आर एम निकालेंगे, बोले नहीं, हम बोले इस बार आर एफ नहीं दे रहे, मतलब ये क्वेश्चन करने का बनता है आपका। इस बार उन्होंने एवरेज रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो दे दिया है फिफ्टीन पॉइंट सेवन, ठीक है।
चलो जी, तो अगला बीटा मैनेजमेंट हो गया है सर कि और भी कुछ बचा हुआ? बचा हुआ है, पर पहले अल्फा कैलकुलेशन पढ़ना पड़ेगा तभी होगा।
सर ये अल्फा वही अल्फा है जिसका नाम जेंसन अल्फा है, यस। और सर सिक्योरिटी मार्केट लाइन तो ऑलरेडी मेरा हमारा पढ़ा हुआ R F plus M R P into beta, यही तो था सिक्योरिटी मार्केट लाइन, हाँ यही है। सबसे पहली बात अल्फा क्या होता है तो बिल्कुल ध्यान से समझना। सर ये कंपनी है, ठीक है, ये राम है, ठीक है सर, इस कंपनी का बीटा टू है, ओके, आर एफ दिया है और आर एम दिया है, इसके हिसाब से इस कंपनी में जो बीटा है, इस बीटा के हिसाब से कम से कम रिस्क को देखते हुए, सिस्टमैटिक रिस्क को देखते हुए सोलह परसेंट की कमाई होनी चाहिए, सिक्सटीन परसेंट की कमाई होनी चाहिए। रिस्क को देखते हुए सिक्सटीन परसेंट मिलना चाहिए। इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इसलिए थोड़ा डिस्कस कर रहा हूं। जबकि हमने अनुमान है, अनुमान लगाया, एक्सपेक्टेड मालूम है P one minus P zero dividend, और अनुमान लगाया कि टेन परसेंट की ही कमाई होगी। जितना रिस्क है उस रिस्क को देखते हुए हमें चाहिए सिक्सटीन परसेंट। सर इसको ई आर बोल सकते हैं कि अब हम इसको के ई बोलेंगे। ओके सर, हमें चाहिए कितना सिक्सटीन परसेंट, जबकि इस हिसाब से कितना मिलने वाला है, प्रोजेक्शन के हिसाब से कितना मिलने वाला है टेन परसेंट। समझने की कोशिश करो, रिस्क को देखते हुए हमें चाहिए सिक्सटीन, पर प्रोजेक्टेड ये है कि टेन परसेंट ही कमाएँगे। बताओ इस स्टॉक में हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए कि नहीं करना? सर रिस्क को देखते हुए चाहिए सोलह, यही हमें चाहिए सिक्सटीन, मिलने वाला है दस। मत करो सर, जितना चाहिए उतना नहीं मिल रहा है। एग्जैक्टली सर, अगर ज्यादा मिलता तो कर लेते, तो इन दोनों का बीच का डिफरेंस सर मतलब हमें छह परसेंट कम मिल रहा है, माइनस छह परसेंट है ना। हाँ सर, चाहिए सिक्सटीन मिल रहा है टेन, मतलब छह परसेंट कम मिल रहा है, और इस छह परसेंट का नाम है अल्फा। सिंपल सर, अल्फा का फॉर्मूला क्या है, एक्सपेक्टेड रिटर्न माइनस के। अगर अल्फा पॉजिटिव है तो हमें इन्वेस्टमेंट कर देना चाहिए, अगर अल्फा नेगेटिव है तो नहीं करना चाहिए। वही सब कुछ था। तो अल्फा निकालने के लिए सबसे पहले आपको के ई निकालना पड़ेगा, या इसको आर ई भी बोल सकते हैं, किससे, सी ए पी एम से, और इसका कंपैरिजन हम एक्सपेक्टेड रिटर्न से करेंगे। अगर एक्सपेक्टेड रिटर्न ज्यादा है मतलब ज्यादा कमा, जितना चाहिए उससे ज्यादा कमा रहा है तो यार खरीद लेना चाहिए। ऐसा स्टॉक अंडर प्राइस कहलाता, अंडर वैल्यू, सस्ता।
और सर अगर हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न कम है तो नहीं खरीदना चाहिए, ऐसा स्टॉक ओवर प्राइस्ड कहलाता है। और सर बराबर है तो ऐसे स्टॉक करेक्टली प्राइस कहलाता है। तो सर अल्फा क्या है? अल्फा कुछ नहीं है, अल्फा है ई आर माइनस के। अगर अल्फा पॉजिटिव है, अगर अल्फा पॉजिटिव है तो ऐसा स्टॉक अंडर प्राइस खरीद लेना चाहिए, अगर अल्फा नेगेटिव है तो ओवर प्राइस्ड नहीं खरीद। तो ये होता है अल्फा के बेसिस पे डिसीजन लेना। ओके सर, सिंपल कॉन्सेप्ट है। साइमल्टेनियस इक्वेशन को अगर देखो, अल्फा अल्फा मेरे ख्याल से अब कुछ है नहीं है, बीटा दिया हुआ है, एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया है, सी ए पी एम के लिए आर एम और आर एफ दिया है, तो इसके हिसाब से हमने सिक्योरिटी मार्केट लाइन, इसको बोलते हैं सिक्योरिटी मार्केट लाइन। बस बीटा पुट करते जाइए, आंसर निकालते जाइए। अगर सिक्योरिटी मार्केट लाइन आएगा ना तो आपको आर एफ ये तो फिक्स है, R M minus R F ये भी फिक्स है, बस बीटा चेंज होते रहता है। इसका नाम है security market line. Sir C A P M ना, हाँ, तो उसके हिसाब से हमने निकाला 18.2, एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना है 15, सर हमें चाहिए 15, और के है 18.2, सर अल्फा नेगेटिव है, मत खरीदो। अच्छा सर हमें चाहिए कितना 14.9, नहीं 14.9 चाहिए, आने वाला है 13, अभी भी अल्फा नेगेटिव है तो मत खरीदो, सिंपल है। ओके तो सर यही चीज है। अब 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 ये आया हुआ है क्वेश्चन, प्लीज ये अच्छे से देखना भाई साहब। बीटा दिया हुआ, ई आर दिया, ई आर, ठीक है सर। ये प्रोजेक्शन के हिसाब से कि हाँ ऐसा मान लो अगर बोथ सिक्योरिटी करेक्टली प्राइज्ड है सर, इसका मतलब वो कह रहा कि मान लो ये केई है, ई आर और केई बराबर है, करेक्टली प्राइस है, तो बताइए आर एफ क्या होगा, आर एम क्या होगा और सिक्योरिटी मार्केट लाइन बताना है। मतलब सर सी ए पी एम को इक्वेशन को यूज करके 18.2 आ रहा है, यस 18.2। इक्वेशन है R F plus beta M R P, हाँ सर इक्वेशन नंबर 1 और बी का रिटर्न दिया, आर एफ आर एफ कट गया, तो साइमल्टेनियस इक्वेशन को यूज करके कितना आया 11%, और 11% को मैंने पुट कर दिया तो आर एम निकल के आ गया और आर एफ भी निकल के आ गया। और security market line R F पता हो गया sir, R M, R M minus R F पता हो गया, बीटा का बीटा लिख दिया, सिंपल है, आता है एग्जाम में, ये साइमल्टेनियस इक्वेशन आता है। सर ये वाला क्वेश्चन पक्का होमवर्क है, कर लोगे, अब भी एग्जाम्पल करवाया सफिशिएंट। सर अ, क्योंकि ये AFM मॉड्यूल का क्वेश्चन है, चाहो तो एक बार बनाकर देख लें। ओके सर, बनाकर देख सकते हो।
सर ये एकमात्र क्वेश्चन है तो इसको एलडीआर में डाल देना चाहिए कि डाल देना बेटा प्लीज, क्योंकि सिक्योरिटी मार्केट लाइन का एक ही क्वेश्चन है तो इसको एलडीआर में डाल दिया मैंने। बीटा कैलकुलेशन नहीं डाला, वो जनरली हमने खूब किया। ये वाला क्वेश्चन भी एलडीआर में रहेगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है एलडीआर क्वेश्चन। ओके सर, इसमें काफी चीजें याद करने वाली भी रहेगी। ये वाला क्वेश्चन आपका एलडीआर का कहाँ का क्वेश्चन है सर? टीवाई के 8, पेज नंबर 6.66। The following information are available with respect of Krishna Limited. Year दिया है 2000, इसे सर ये कटा हुआ है कि कटा नहीं है ओरिजिनल क्वेश्चन है, मैंने समझाते हुए काट दिया था। 2012, 13, 14, 15 कृष्णा लिमिटेड का शेयर का प्राइस दिया हुआ है, डिविडेंड पर शेयर दिया, एवरेज मार्केट प्राइस दिया, डिविडेंड यील्ड दिया, रिटर्न ऑन गवर्नमेंट बॉन्ड्स दिया। हमें निकालना है बीटा ऑफ कृष्णा लिमिटेड, और बीटा कब का निकालना है? 2015 के एंड का। इस क्वेश्चन में रटने वाली बात बहुत सारी है, पर बताओ बीटा निकालने का फॉर्मूला क्या है? कुछ लोगों का कहना है सर सुनो ना, ये क्या है, कुछ लोगों का कहना क्या है या लॉजिक क्या है, मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ, टाइम पास क्यों करूँ। ये किसका है सर? ये कृष्णा लिमिटेड का इंफॉर्मेशन है। ये किसका है सर? ये मार्केट का इंफॉर्मेशन है। और ये क्या है? रिस्क। अब यार मुझे अगर निकालना है बीटा, तो बीटा का सर ये वाला फॉर्मूला होता था, standard deviation of X, standard deviation of market into correlation X और मार्केट। ओके, तो सर स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए मुझे इसका रिटर्न निकालना पड़ेगा। यस, कितने साल का रिटर्न निकल सकता है याद करो कृष्णा लिमिटेड का। सर 2012 का तो नहीं निकलेगा, 2013 का, 2014 का, 2015 का निकल जाएगा। हाँ, और कैसे निकलेगा? P one minus two fifty three minus two forty five, याद है मैंने करवाया हूँ, two fifty three minus two forty five और प्लस क्या करना पड़ेगा 22, तो एक साल का 2013 का रिटर्न निकल जाएगा कृष्णा, और 2014 का भी निकल जाएगा और 2015 का भी निकल जाएगा। ठीक है, तो ये किसका निकला सर? ये स्टॉक का रिटर्न निकला। ऐसे ही किसका निकालोगे सर? मार्केट का। अब मार्केट का रिटर्न आप पहले ये मार्केट में जो ये कैपिटल एप्रिसिएशन है वो निकाल लीजिए परसेंटेज में। क्यों? क्योंकि सर ये ऑलरेडी परसेंटेज में दिया है, हमें तो ये वाला नहीं लेना, हमें ये वाला लेना है, नीचे वाला। ठीक है, तो वही मैंने काम किया। अगर देखोगे ध्यान से तो मैंने 5% लिया। ओके सर, तो इस तरह से किसका रिटर्न निकल गया? मार्केट का रिटर्न निकल गया।
पर क्या ये एक्सपेक्टेड रिटर्न है? नहीं सर, ये एक्सपेक्टेड रिटर्न नहीं है, तो बीटा निकालना पड़ेगा। और बीटा हम सिंपल वाले फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, एक्स और मार्केट वाले वैसे ही निकाला होगा मैंने। सर एक्स लिखा पहले, फिर एम लिखा और एक्स एम का टोटल कर दिया और एम स्क्वायर कर दिया, और ये वाला मैंने फॉर्मूला निकल लगा दिया, तो बीटा निकल गया 1.897। अच्छा क्वेश्चन है, मैंने पहले ही कहा कि ये क्वेश्चन एलडीआर क्वेश्चन है। ओके सर, ये तो हो गया सर। अब, अब प्रॉब्लम क्या है मालूम है? ठीक है, स्टेट योर ऑब्जर्वेशन, मतलब क्या बोल रहा है? बोले ऑब्जर्वेशन बताइए, ऑब्जर्वेशन कब का, फ्यूचर का? बोले नहीं पास्ट का। तो मालूम है उसने हर एक ईयर का अल्फा निकाला है, हर एक ईयर में एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाला है। बीटा क्या लिया है सर? 1.897। तो देखो ध्यान से उन्होंने कैसे काम किया बेटे, ये थोड़ा सा रटने वाली बात है। उन्होंने कहा कि 2013 में रिटर्न कितना था, बोले 12.24। कहाँ से आ गया 12.24? देखो तो मिल जाएगा 12.24। बोले ठीक है। अब 6 प्लस ये वाला, ये सर 10.81 कहाँ से आया? सर 10.81 ये आया 10.81, सिर्फ इसी साल का देख रहे हैं। और सर आरएफ कितना है? 6, और बीटा उसने 1.897 ही लिया सब में। इसके हिसाब से इन्होंने निकाला केई, और ये तो मालूम है ये क्या है, तो ये रिटर्न है, एवरेज रिटर्न। रिटर्न कितना कमाया, आप ध्यान से समझना, सुनो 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 सर, वैसे हमें बीटा को देखते हुए कमाना चाहिए 15.12 और कमाया कितना 12.24। कमाना चाहिए था 15, ज्यादा कमाना चाहिए था, कम कमाया, अल्फा नेगेटिव है और नेगेटिव है तो सेल कर दो। बोल रहा कैसे डिसीजन ले रहा भाई, यहाँ याद करना पड़ेगा ये क्वेश्चन। पास्ट का बता रहे हो और बोल रहे हो सेल कर दो, फिर फ्यूचर का बताओ ना आप। या फिर हम यहाँ लिखते अंडर परफॉर्मेंस ओवर परफॉर्म, ये याद करना पड़ेगा। यहाँ तक ठीक लग रहा है कि ठीक है भाई उसने अलग-अलग साल का लिया। प्लीज इसको एलडीआर क्वेश्चन है, लास्ट में आपको देखना पड़ेगा। इस मैटर पे मेरी आपसे बहुत सारी बातें हो चुकी है कि नहीं ऐसे होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए, यहाँ नहीं चलेगा, यहाँ वो चलेगा जो आपको करना है आईसीएआई। ठीक, मैं बहुत कॉन्सेप्ट में घुसने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, नहीं तो मेरा 10 घंटे का सिर्फ पोर्टफोलियो ही रहेगा। सेम क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 18, कट कर सकते हो। Question number 12, T Y K 19, page number 6.70। Sir इसमें क्या खास बात, The following information is available in respect of security X. Equilibrium return दे रखा है 15, मतलब सर के ही दे रखा है, आप के ही बोल दो।
के ई और ई आर एक ही है। सर मार्केट रिटर्न देगा पंद्रह, मतलब पंद्रह परसेंट ये भी है, पंद्रह परसेंट ये भी है, मतलब सर बीटा तो वन है। यस, अगर सी ए पी एम के हिसाब से ये फिफ्टीन है और मार्केट का भी फिफ्टीन, तो बीटा वन हो गया, कॉमन सेंस लगाइए। ये वाला इंपॉर्टेंट है, लिखा है seven percent treasury bill trade कितने में हो रहा है, एक सौ चालीस में, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें मैंने ये कहा था फेस वैल्यू कितना, एक सौ चालीस रुपये फेस वैल्यू नहीं है क्योंकि ट्रेड हो रहा है एक सौ चालीस में, आज एक सौ चालीस, तो सर एक्चुअल में फेस वैल्यू कितना, फेस वैल्यू है डॉलर हंड्रेड, इसका मतलब डॉलर सेवन हमको कूपन मिलेगा। आर एफ निकालना पड़ेगा इस क्वेश्चन। तो सर साठ डॉलर हमको कूपन मिलेगा एक सौ चालीस लगा के, तो आर एफ कितना आया five percent. This is important, जिसमें आपसे गलती हो सकती है। उसके बाद तो बीटा निकाल ही लोगे, बीटा आ गया वन, वन ही तो आना था। अब सर कोवेरियंस दिया है तो फिर तो फॉर्मूला डाल के लिख सकोगे, दो फॉर्मूला लगा सकते हैं, मैंने कोवेरियंस लिख दिया, ये फॉर्मूला बीटा का और बीटा दिया हुआ है तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट आ गया, और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट को यहाँ रख दिया तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स आ गया। बाकी सिंपल है। तो एक ही चीज इंपॉर्टेंट है इसमें, वह आर एफ, ठीक है। ओके सर चले आगे। अच्छा क्वेश्चन था ये, ये क्वेश्चन भी एल डी आर क्वेश्चन लिख लो, एल डी आर बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, आराम से पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। ये क्वेश्चन एक्चुअल में जो क्वेश्चन है, चाहो तो इस क्वेश्चन में लिख लेना, ये क्वेश्चन इम्प्लिसिट बीटा का क्वेश्चन है। मतलब इम्प्लिसिट बीटा मतलब बीटा क्या होना चाहिए, बीटा क्या होना चाहिए, वो वाला क्वेश्चन, बीटा क्या होना चाहिए। अगर मैं इस क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा डीप में ना जाऊँ, सीधी सीधी बात करूँ, नंबर ऑफ शेयर्स दिया है, बीटा दिया है, मार्केट प्राइस दिया है, एक्सपेक्टेड डिविडेंड यील्ड दिया है, और सर आर एम दिया है और आर एफ दिया, ठीक है। Calculate the risk, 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 risk मांग रहा है सर। रिस्क मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन या फिर beta. Risk of X Y Z short term investment portfolio, sir मतलब पोर्टफोलियो का रिस्क मांग रहा है, मतलब या तो पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन या तो portfolio beta. Calculate the risk of X Y Z short term investment portfolio relative to that of the market, मतलब सर वो मार्केट से रिलेटेड पोर्टफोलियो का रिस्क मांग रहा है। हाँ मतलब सर पोर्टफोलियो बीटा मांग रहा है, लग तो वही रहा है ना।
अगर मैं दिमाग चलाऊं, पोर्टफोलियो बीटा मांग रहा है तो क्या रखा है सर? नंबर ऑफ शेयर्स को मल्टीप्लाई करूंगा मार्केट प्राइस से और फिर बीटा से मल्टीप्लाई करके वेटेड एवरेज पोर्टफोलियो बीटा निकालूंगा। हो गया, बात खत्म। काश बात खत्म हो जाता। ये क्वेश्चन आपको याद, पहले मेरे मन में यही आया था कि इससे इसको मल्टीप्लाई करके बीटा से कर दे तो काम खत्म हो जाएगा, लेकिन आखिर क्या मांग क्या रहा होगा? तो सुनो उन्होंने कैसे काम किया, प्लीज इस क्वेश्चन को करना है, रटना पड़ेगा, इसलिए मैंने एलडीआर में डाल दिया। भाई साहब अब ध्यान से देखना हमने काम किया, आपको बात समझ में। सर हमें बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकालना है। अब देखो कैसे किया। सबसे पहले तो नंबर ऑफ शेयर, सर ठीक है मार्केट प्राइस से तो अमाउंट आ गया। अब वेट निकाल, ठीक है सर वेट से भी हमको कोई दिक्कत नहीं है। और बीटा तो सर ये बीटा, सर यही तो निकालना था ना, तो निकाल लिए ना, अभी रुक जाओ रुक जाओ सर, ये निकाल लिया हमने beta of portfolio actual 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 actual. Okay sir इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब देखो क्या किया, उनका कहना है यार कि यार इस कंपनी में कितने की कमाई हो रही, 19.5, 24, 17.5, 26, तो क्या वेटेड एवरेज रिटर्न निकल सकता है? हाँ सर वेट तो हमारा ऑलरेडी निकला हुआ है, रिटर्न है तो वेटेड एवरेज रिटर्न भी निकाला। सर करना, करना क्या चाह रहे हो वो मैं समझाऊंगा, दो मिनट रुक जाइए। वो आ गया 22.38, यहाँ तक कोई दिक्कत? अब क्या हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न मालूम है 20? हाँ सर इतना कमाया हमने, आरएफ मालूम है, आरएम और बीटा पोर्टफोलियो, और ये निकला 1.42। ये एक्चुअल में क्या निकला, इसी का नाम है इम्प्लिसिट बीटा, इंपॉर्टेंट है, इसी का नाम है इम्प्लिसिट। क्या होना चाहिए जो रिटर्न कमा रहे हैं ना हम, जो रिटर्न कमा रहे हैं उस रिटर्न के लिए बीटा क्या होना चाहिए, 1.42 से ज्यादा नहीं होना चाहिए। है कितना एक्चुअल में 1.47 है। तो सर जिस हिसाब से हम रिटर्न कमा रहे हैं उस हिसाब से बीटा ये होना चाहिए, ये है मतलब यार पोर्टफोलियो ज्यादा रिस्की है, दैट्स इट। सर पता कैसे लगेगा कि इस क्वेश्चन में इम्प्लिसिट बीटा निकालना है, याद करना पड़ेगा। ओके बाकी तो लिख लोगे, वही चीज मैंने आपको बताया। ठीक है सर चले आगे। अब उन्होंने अंडर प्राइस ओवर प्राइस निकाला है, इट मीन्स 19.5 यहाँ रख दिया, ओके, और के ई आया 20.28, 20.28। सर कमाना चाहिए था 20 पर कमाया 19, सर कम कमाया तो अल्फा निकाल लिया, ओवर प्राइस ओवर प्राइस और ये है अंडर प्राइस। तो अगर मुझे कंपोजिशन चेंज करना है तो इन तीनों को मैं बेच दूंगा और इसको मैं खरीद लूंगा, बस बात खत्म। ठीक है, सेम क्वेश्चन है तो इसको कट कर सकते हैं। Question number 28, question number 24। हालांकि ये क्वेश्चन, आ, उसका नहीं है, हमारे AFM मॉड्यूल का नहीं है, पर क्वेश्चन बहुत अच्छा है। ओके सर, हम तैयार। सर ये है, और इन्होंने बताया कि हमने कितने नंबर ऑफ शेयर्स होल्ड कर रखे हैं। सर कॉस्ट दिया है हर एक शेयर का 1000 शेयर्स, डिविडेंड दिया, मार्केट प्राइस दिया, बीटा दिया। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। Your client is interested in investing some more fund in bonds, और किस में पैसा लगाना चाहते हैं? बॉन्ड्स में पैसा लगाना चाहते हैं। बॉन्ड्स मतलब risk free. Estimate the minimum rate of return that your client would expect from these bonds, keeping in view his risk appetite and assuming the, ये मिसप्रिंट है, ये ट्वेल्व, फिफ्टीन पॉइंट सेवन नहीं है, ये 12.7 है। देखो उन्होंने आरएम दे दिया है 12.7 ऊपर, हमसे क्या मांग रहा है? आरएफ। क्या हम पोर्टफोलियो का बीटा निकाल सकते हैं? Yes sir, divided by 4, ऐसे ही तो निकाला है। नहीं, वेटेड एवरेज होगा। सर इस टाइप के क्वेश्चन ना जाने कितने AFM के मॉड्यूल में है, और उसमें तो आपने सिंपल एवरेज करवाया, इसी में वेटेड एवरेज क्यों? एक्चुअली उसमें भी वेटेड एवरेज ही होना चाहिए था, पर वो हमने AFM का मॉड्यूल फॉलो किया जो सॉल्यूशन है, इसमें वेटेड एवरेज करना है और वेटेड एवरेज ही करेंगे। सर हमको याद कैसे रहे, रटेंगे कैसे? बेटे जितने भी क्वेश्चंस किया उन्होंने नंबर ऑफ शेयर्स नहीं दिया था। इस टाइप के जो भी क्वेश्चन किया ना उसमें नंबर ऑफ शेयर्स नहीं दिया था। इसमें क्या नंबर ऑफ शेयर्स दिया है? यस, तो आपको वेटेड एवरेज से करना चाहिए। सर कोई लॉजिक नहीं है आप जो बोल रहे हो, लॉजिक नहीं, रटवा रहा हूँ। तो सर वेटेड एवरेज बीटा कैसे निकालोगे? ये नंबर ऑफ शेयर्स है, उसको मार्केट ये कॉस्ट से मल्टीप्लाई करोगे तो वेटेड एवरेज बीटा निकल जाएगा। ओके सर एक बात और, हम्म, बोलो सर, सिम, अ, वेटेड एवरेज में मार्केट वैल्यू वेट लेते हैं कि बुक वैल्यू? Market value. तो सर ये वाला वेट, भाई साहब सुनो, मार्केट वैल्यू मतलब ये वाला नहीं, ये भी तो मार्केट वैल्यू है। सर ये मार्केट वैल्यू नहीं है, ये तो कॉस्ट है ना। हे भगवान, ये कॉस्ट नहीं है, ये जब आपने स्टॉक में पैसा लगाया तब का मार्केट वैल्यू है, और कॉस्ट वैल्यू वेट कुछ नहीं होता, बुक वैल्यू वेट होता है। प्लीज मुझे कंफ्यूज मत करो, परेशान कर दिया इस चीज से। तो मार्केट वैल्यू वेट, ये मार्केट वैल्यू, ये वाला वेट क्यों आएगा? ये तो लास्ट दिन का आप जब पैसे लगाए थे उस समय तो ये वाला मार्केट, ये भी तो मार्केट वैल्यू ही है।
ओके, तो सुनो कैसे होगा, मैं टाइम पास ना करूं आपका। देखो उन्होंने कॉस्ट लिखा ये रुपीज इन लैक्स में, मतलब सर ये कॉस्ट कहाँ से आया, मल्टीप्लाई करके आया, किससे, एक हज़ार इंटू दस हज़ार, एक हज़ार इंटू पंद्रह हज़ार, फाइव हंड्रेड इंटू अट्ठाईस हज़ार और बीस हज़ार इंटू अठारह सौ, मल्टीप्लाई करके कॉस्ट आ गया। डिविडेंड है 98 है और इस हिसाब से किया तो एक्सपेक्ट रिटर्न कितना आ गया, 8.9% एक्सपेक्ट रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो आ गया। ओके, और इसी वेट से फिर हमने बीटा ऑफ पोर्टफोलियो भी निकाल लिया, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। हमें क्या निकालना है बेसिकली सर, हमको तो आर एफ निकालना है, तो उसका यूज करके क्या हमें एक्सपेक्ट रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो मालूम है, यस, आर एम मालूम है, आर एफ बीटा मालूम है, तो इसके हिसाब से हमने आर एफ निकाल लिया 6.37। और फिर उसने बोला अगर आर एफ सेवन परसेंट है तो के ई क्या होगा, तो उसके हिसाब से हमने काम कर लिया, अल्फा मांगा था, अल्फा निकाल लिया। बात करता हूँ हमें स्टॉक रखना है कि नहीं रखना। इस क्वेश्चन में खास बात क्या लगी मुझे, सिर्फ वेटेड एवरेज जो कि मैं चाहता था वो हुआ। ओके सर, एसेट प्राइसिंग क्या है? हमारा जो टॉपिक है ना उसका नाम है कैपिटल एसेट प्राइसिंग। इससे हम सिक्योरिटी का सिक्योरिटी वैल्यूएशन पढ़ा, पी जीरो निकालते हैं। पी जीरो कैसे निकलता है, D one divided by K E minus G, और उसका कंपैरिजन, इसको आप इंट्रिंसिक वैल्यू भी बोलते हैं, आई वी जीरो, और इसका कंपैरिजन किससे करते हैं हम लोग सर, एक्चुअल प्राइस। सर ये हमको पता है, सिक्योरिटी वैल्यूएशन में हमने ढंग से पढ़ रखा है, तो यही सब मैंने लिखवाया हूँ। डी वन क्या होता है, डी जीरो क्या होता है, सर टाइम पास मत करो, आगे बढ़ते हैं। अंडर प्राइस कब कहलाएगा, ओवर प्राइस, ये मैं नहीं करवा रहा हूँ यार। सर एग्जाम्पल एग्जाम्पल भी छोड़ो, एग्जाम्पल एग्जाम्पल की भी मैं बात नहीं, सीधा क्वेश्चन, क्योंकि ये बहुत सारे क्वेश्चन कर रखे। ये वाला क्वेश्चन देखो अच्छे से सर, क्वेश्चन नंबर 37 क्या हमारे बुक का क्वेश्चन है, यस, टी वाई के 29, पेज नंबर 6 पॉइंट। इन्वेस्टर ने होल्ड किया 1000 शेयर्स, ठीक है सर, 1000 पैड शब्द लिखा मतलब सर डी जीरो हो गया, और डी जीरो कितना दिया है, 2 रुपए। शेयर का एक्चुअल प्राइस कितना है, 25, और बहुत सारे फैक्टर्स दे रखा है, और इन फैक्टर्स के हिसाब से बताइए कि हमें बाय करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए कि सेल करना चाहिए। इंस्टीट्यूट ने कहा कि सबसे पहला सिनारियो है एग्जिस्टिंग सिनारियो के हिसाब से क्या होगा, तो सबसे पहला का, काम क्या है, के ही निकाला जाएगा। ये मालूम है, ये मालूम है, और इसके अलावा बीटा मालूम है, तो हमने के ही निकाला है 20.40 एग्जिस्टिंग सिनारियो के। और उसके बाद हमने निकाला पी जीरो आ गया 13.64।
और एक्चुअल प्राइस कितना है? पच्चीस रुपए। सर जो आपने होल्ड किया है ना उसको होल्ड करोगे भी ना तो तेरह रुपया से ज्यादा नहीं मिलना है, जबकि मार्केट में आज बेचोगे तो पच्चीस मिल जाएगा। बेचो ना सर, बेचो, तो बस वही लिखना, hence investor should sell the shares. और ऐसे ही फिर किस हिसाब से करना, रिवाइज्ड सिनारियो के, और उसके हिसाब से आपको अलग जवाब देना, उसके हिसाब से आपको होल्ड करना है। ठीक है, यस, सेम क्वेश्चन है, बस इसमें दिक्कत क्या है इस क्वेश्चन में, यहाँ दिक्कत आई सर ये dividend rate, current dividend rate ये सब ठीक है सर, डिविडेंड पेड दिया और एंटीसिपेटेड डिविडेंड पर शेयर दिया हुआ है, ठीक है। तो सर ये तीन रुपए हो गए डिविडेंड पेड, तो हमको लग रहा है ये डी जीरो है और एंटीसिपेटेड शब्द लिखा है तो मतलब ये नेक्स्ट ईयर भी लिखा तो ये डी वन होना चाहिए। आईसीएआई ने सिंपल सी बात, इसको भी डी जीरो लिया है, इसको भी डी जीरो लिया, बाकी तो सारा क्वेश्चन वैसे, बस यहाँ याद रखना है, बाकी इस क्वेश्चन में भी कुछ नहीं। ओके, तो ये वाला हो जाएगा, प्लीज देख लेना। ठीक है सर, अब हमारे CA P M, P M का लास्ट टॉपिक चलेगा, सिस्टमैटिक रिस्क, टोटल रिस्क, वो अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, खत्म करें इसको, यस, चलो तो उसको हम खत्म करते हैं। अच्छा टॉपिक है सिस्टमैटिक रिस्क, अनसिस्टमैटिक, इंपॉर्टेंट है। सर सिस्टमैटिक रिस्क क्या होता है? बीटा, पर यहाँ बीटा नहीं होगा। सिस्टमैटिक रिस्क का मतलब होता है मार्केट रिलेटेड रिस्क। अब बात समझना, सपोज बीटा है 1.5, अगर मार्केट एक परसेंट से चेंज होगा तो बीटा 1.5% से चेंज होगा, यहाँ तक ठीक है। अगर स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट है 10%, तो बता सकते हो कि ये कितना आएगा सर? 15% स्क्वायर, दस इंटू वन पॉइंट फाइव, ठीक है। याद रखना कि इस टॉपिक में सारा के सारा काम किससे होगा? वेरिएंस से। इन सब बातों की बात सिंपल सी बात है सर, सिस्टमैटिक रिस्क का फॉर्मूला है बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट। कॉन्सेप्ट मैंने डिस्कस कर चुका हूं, मैं रिवाइज करवा रहा हूँ, बीटा स्क्वायर और variance of market. Okay, final बात करें सिंगल स्टॉक्स, पहले सिंगल स्टॉक की बात करें सर। टोटल रिस्क का मतलब क्या होता है? स्टैंडर्ड डेविएशन। हालाँकि काम किसमें होता करना है? वेरिएंस में, तो वेरिएंस में मैंने स्क्वायर करके ही काम होगा, परसेंटेज स्क्वायर में। सिस्टमैटिक रिस्क का मैंने फॉर्मूला बता दिया, बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट।
जो मार्केट से रिलेटेड रिस्क है, मार्केट के चेंज होने से इसमें जो चेंज होगा वो क्या कहलाएगा? सिस्टमैटिक। और जो टोटल है उसमें से अगर मैं सिस्टमैटिक माइनस कर दूँगा तो क्या आ जाएगा? अनसिस्टमैटिक रिस्क। यहाँ तक बात। It means यार मार्केट, अगर मैं कह रहा हूँ, बात समझने की कोशिश करना कि सर टोटल कितना रिस्क है? 400 परसेंटेज, मतलब sir standard deviation of stock कितना है? 20%, ठीक है। और sir standard deviation of market कितना है? 15 और इंटू पॉइंट नाइन, समझ रहे हो ना कि मार्केट अगर 15 से डेविएट होगा तो यार स्टॉक का बीटा कितना? पॉइंट नाइन, तो ये कितने से डेविएट होना चाहिए? और आंसर निकला 182.25। वेरिएंस में काम करना। टोटल डेविएट वेरी कितने से हुआ सर? 400 परसेंटेज स्क्वायर, कहाँ से आया? 20 इंटू इक्वल टू, ये डेविएशन है, इसको मुझे वेरिएंस में करना होता। तो सर 400 है टोटल, टोटल वेरिएशन, उसमें से मार्केट की वजह से 182, तो बाकी इंटरनल फैक्टर अनसिस्टमैटिक रिस्क। तो 400 में से 182 पॉइंट, तो ये आ गया इंटरनल फैक्टर, इसको बोलते हैं अनसिस्टमैटिक रिस्क, या इसको बोलते हैं error term, variance, unsystematic risk, बहुत सारे नाम है वैसे इसके। याद आया ना? मैं याद दिला रहा हूं, मैं कॉन्सेप्ट नहीं करवा रहा हूं। ओके, और एक फॉर्मूला यूज होता है, systematic risk divided by total risk. क्या कहना चाहता है? मान लो ये पॉइंट सेवन, सर ये कहना चाहता है कि टोटल रिस्क का सिस्टमैटिक रिस्क 70% है, ये मतलब है। अब सिस्टमैटिक रिस्क का फॉर्मूला यहाँ लिखा, टोटल रिस्क का यहाँ लिखा, कुछ काट कुट के बचा आर स्क्वायर। तो आर स्क्वायर को बोलते हैं कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन, और आर स्क्वायर क्या बोलता है सर? रेशियो है of systematic risk to total risk. R square याद रखना, coefficient of determination, coefficient of determination. Okay sir, example, okay sir example तो अब तो हो जाएगा, वैसे किया हुआ है हमारा, तो एग्जाम्पल अब ना भी करवाओ तो चलेगा। ठीक है सर, मैं एग्जाम्पल नहीं करवा रहा हूँ, एग्जाम्पल के लिए अब तैयार हूँ। <clears throat> बाकी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देख लेंगे, ये सारे एग्जाम्पल नहीं करवा, सीधा मैं क्वेश्चन पे, मैं ये वाला, ये वाला करवाना जरूरी, ये वाला एग्जाम्पल जरूरी है, बाकी एग्जाम्पल्स नहीं भी देखोगे तो चलेगा। सर स्टॉक एक्स है, स्टॉक वाई है, स्टैंडर्ड एवरेज, प्लीज ये एग्जाम्पल मैं स्लो करवाऊँगा, धीरे करवाऊँगा, प्लीज अच्छे से।
सर बीटा दोनों का दिया हो और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट दिया। ओके, सबसे पहले हमसे मांगा गया है total risk, systematic risk and unsystematic risk of each stock. तो सर टोटल रिस्क निकालते हैं तो twenty into twenty, twenty five into twenty five, तो ये सर आ गया फोर हंड्रेड और सिक्स ट्वेंटी फाइव। बिल्कुल सर सिस्टमेटिक रिस्क का फॉर्मूला क्या होता है? Beta square variance of market. Sir दोनों का बीटा मालूम है, ठीक है, तो ये आ गया टू ट्वेंटी फाइव और three zero six point two five. अब अनसिस्टमेटिक कैसे निकल सकता है सर? चार सौ में से अगर हम दो सौ पच्चीस माइनस कर दे तो अनसिस्टमेटिक रिस्क, छह सौ पच्चीस में से अगर तीन सौ छह पॉइंट टू फाइव माइनस कर दे तो अनसिस्टमेटिक रिस्क। इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी थी, होना भी नहीं चाहिए था। ओके, आगे चले। सर कोरिलेशन निकालना है किस किस का? सर इस पॉइंट को ना करे तो चल जाएगा, हाँ ना करे तो चल जाएगा, कोरिलेशन नहीं करेंगे हम, वैसे निकाल सकते हो, कोरिलेशन की कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि सर बीटा दिया, स्टैंडर्ड डेविएशन दिया, स्टैंडर्ड कोरिलेशन निकाल सकते पर नहीं लगेगा, सीधी सीधी बात है, कोरिलेशन की हमको जरूरत नहीं पड़ेगी, पर फिर भी निकाला होगा तो अलग बात है। सर कोरिलेशन कहाँ निकाला? ओके, कैलकुलेशन ऑफ कोरिलेशन निकाला है point seven five, point seven, पर जरूरत नहीं थी कोरिलेशन, ठीक है। तो मैं, मैं वही चीज करवाऊंगा जो हमारे काम की। तो मैं कह रहा हूँ ये पॉइंट नंबर टू ना भी करोगे तो चल जाएगा। ओके ठीक है, पॉइंट नंबर टू को उड़ा दो, ये हमसे ऑलरेडी हो गया है। अब काम की चीज, अगर हम ये पॉइंट नंबर थ्री इंपॉर्टेंट है सर, अगर हम अस्सी परसेंट पैसा लगाते हैं एक्स में और ट्वेंटी परसेंट लगाते हैं वाई में, तो क्या बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकल सकता है? बिल्कुल आराम से सर, one point five into point eight, one point seven five into point two, तो ये निकल गया सर बीटा ऑफ पोर्टफोलियो, इसमें तो हमारा कोई दिक्कत नहीं, वन पॉइंट फाइव फाइव, ठीक है। ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है भाई, इसके लिए जान लगा देना। ये वाला पॉइंट, ये काम आएगा कि कोरिलेशन बिल्कुल काम नहीं आएगा, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। टोटल रिस्क निकालना, सिस्टमैटिक रिस्क निकालना, अनसिस्टमैटिक रिस्क निकालना, पर किसका निकालना है? पोर्टफोलियो का। सबसे पहला काम मालूम है क्या सिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकल सकता है? हाँ सर, बीटा स्क्वायर और वेरिएंस, बस बीटा ऑफ पोर्टफोलियो ले लेना, दैट्स इट। और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो तो ऑलरेडी हमने निकाला हुआ है। ओके, तो एक काम तो हो गया, सिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकल गया, सिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकल गया, दैट्स इट। ओके।
ठीक है, अब एक इंपॉर्टेंट बात, यस सर, अब हमको क्या निकालना है सर? अब हमको निकालना है, अगर सिस्टमैटिक रिस्क तो निकल गया सर, टोटल निकाल लेते और टोटल में से सिस्टमैटिक माइनस कर देते तो अनसिस्टमेटिक। अब टोटल रिस्क निकालना है तो हमें फॉर्मूला चाहिए और फॉर्मूला बड़ा वाला निकाल लेंगे sir, A square weight of A square B square weight of B square, पर हमें कोवेरियंस की जरूरत पड़ेगी, हमें कोवेरियंस की जरूरत पड़ेगी, प्लीज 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 ध्यान देना। और कोवेरियंस का फॉर्मूला है beta A beta B variance of market. Please ध्यान देना, शार्प मॉडल के हिसाब से कोवेरियंस का ये फॉर्मूला है 262.50। ये एकमात्र फॉर्मूला है जो आपको याद रखना पड़ेगा। सर ये बोलना क्या चाहता है, एक सिंपल सा एजम्पशन ले रखा है कि दो स्टॉक का आपस में जो कोरिलेशन है ना, वो किसकी वजह से, वो सिर्फ मार्केट की वजह से। दोनों स्टॉक एक दूसरे को नहीं जानते, एक स्टॉक एक कंपनी में आग लगी है तो उसका दूसरी कंपनी से कोई कोरिलेशन नहीं है, हालाँकि हो सकता है, पर यहाँ एक अजम्पशन चलती है कि दो स्टॉक, दो स्टॉक के बीच में आपस में कोरिलेशन है तो सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से, मार्केट। मार्केट it means दो स्टॉक आपस में जुड़े हुए हैं तो सिर्फ बीटा की वजह से, मार्केट की वजह से कोवेरियंस। तो सिर्फ उन्होंने जो बात किया है, उन्होंने बात किया बीटा ए और बी, सिर्फ किसकी बात किया, सिस्टमैटिक रिस्क की, और यहाँ क्या किया, वेरिएंस ऑफ मार्केट, इसको मिलाकर आ गया कोवेरियंस। तो ये एकमात्र फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है। सर ये कोवेरियंस वही वाला है कि जो एमपीटी में निकाल रहे हैं? नहीं, एमपीटी में तो दूसरा कोवेरियंस रहता था, ये कोवेरियंस है शार्प मॉडल के हिसाब से। ओके, तो ये निकाला होगा बीटा, ये सर ये, ये एजम्पशन वेजम्पशन कोई काम नहीं आएगा, ये इंपॉर्टेंट है, प्लीज ये वाला फॉर्मूला अच्छे से कर लेना, covariance beta X beta Y variance of market, और ये आ गया 262.50। ठीक है, अगर ये निकल गया 365 और हमें टोटल रिस्क है और हमें सिस्टमैटिक रिस्क निकल चुका है, तो जो बचा वो कौन सा आएगा, अनसिस्टमैटिक रिस्क। एक ये तरीका हो गया, ठीक है। तो अभी सिर्फ एकमात्र फॉर्मूला है बीटा ए या बीटा एक्स बीटा वाई और वेरिएंस ऑफ मार्केट, किस चीज का, कोवेरियंस का। मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी में जो मार्कोविट्ज ने लिखा था वो कोवेरियंस अलग है, वो तो standard deviation of X standard deviation of Y into correlation X Y होता है। ठीक है सर, टाइम पास मत करो, आगे चले।
दूसरा और एक तरीका है सर, सिस्टमैटिक रिस्क तो निकल गया था, यस। अगर हम अनसिस्टमैटिक रिस्क पहले निकाल ले, सिस्टमैटिक निकल गया, अनसिस्टमैटिक रिस्क निकाल ले और इन दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल रिस्क भी आ सकता है। पर क्या अनसिस्टमैटिक रिस्क हमको मालूम है? हाँ सर, ये दिया है और ये दिया है, ठीक है। और सर कैसे होगा? A plus B square, A plus B square, तो क्या होता है sir? A square plus B square plus two A B, और यहाँ कोरिलेशन था और दोनों के बीच में correlation unsystematic risk, unsystematic risk का यही एजम्पशन है, अनसिस्टमैटिक रिस्क का कोई आपस में दो स्टॉक का कोरिलेशन जीरो होगा। तो सर यहाँ जीरो होगा तो ये तो पूरा उड़ गया, मैं करवा चुका हूँ डेरिवेशन। तो sir A square plus B square से काम होगा कि यस। देखो दूसरा तरीका भी मैंने किया होगा, बनाया होगा। Yes sir, alternative two, unsystematic risk of portfolio एक सौ पचहत्तर पॉइंट एट, ये ऑलरेडी स्क्वायर में है, और तीन सौ अठारह point seven five point two zero square, तो ये आ गया, और इन दोनों को जोड़ दिया मैंने सिस्टमेटिक, तो ये आ गया टोटल रिस्क। बस, तो दो फॉर्मूले इंपॉर्टेंट, बाकी कुछ नहीं है। पहला फॉर्मूला सर कोवेरियंस का formula, beta A beta B variance of market, और दूसरा ये लॉजिक बताए कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं। एक एजम्पशन है जिस पे पूरा काम चल रहा है कि दो स्टॉक के बीच में जो कोरिलेशन है ना, वो सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से है, बिकॉज ऑफ मार्केट। इसलिए अनसिस्टमैटिक रिस्क के बीच में कोरिलेशन जीरो मान लिया था मैंने। चले जी आगे क्वेश्चन बनाएँगे। यह एक समरी बनाया था, ये तो बात समझ में आई। सर देखो टोटल रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो दो लोग हो सकते हैं, एक है मार्कोविट्स और एक है शार्प। जब मा-, मार्कोविट्स की बात करते हैं तो कोवेरियंस का ये वाला फॉर्मूला लगता है, standard deviation of X, standard deviation correlation X Y. और जब शार्प मॉडल की बात करते हैं तो ये वाला फॉर्मूला लगता है। ठीक है सर। सर हमें कैसे करना है? अगर मार्कोविट्स के लिए बोलेगा तो ऐसे करना, शार्प के लिए बोलेगा तो ऐसे करना। सर अगर कुछ ना बोला है तो ये ऐसे कर लेना, यही लेना है। अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला है तो इसी से करना प्लीज। सर अगर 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 हाँ सर अगर कोवेरियंस दिया है तो फिर हम पता ल-, कैसे लगाएँगे कि कौन सा। अगर कोवेरियंस दिया तो चैलेंज मत करना, उठाना और सीधा लिख देना, कोवेरियंस लिख देना। फिर कैलकुलेट करते मत बैठना कि ये मार्कोविट्ज है, ये शार्प है, कुछ नहीं बोला है, कोवेरियंस दे दिया है और कह रहा है कि calculate total risk of portfolio, तो सीधा कोवेरियंस उठाना और लिख देना। ठीक है, बाकी अनसिस्टमेटिक रिस्क तो ये एक समरी है जो हमने अभी पढ़ा है। ओके सर, आओ क्वेश्चन बनाए।
पहला question, A has portfolio having following features. Sir ये रैंडम एरर है, तो सर ये वेरिएंस है कि स्टैंडर्ड डेविएशन है? क्या यहाँ स्क्वायर लगा हुआ है? सर नहीं लगा है, तो ये स्टैंडर्ड डेविएशन है। और ये कौन सा रिस्क है सर? ये अनसिस्टमेटिक रिस्क, ये बीटा है और ये वेट। तो sir unsystematic risk of portfolio निकल सकता है, बिल्कुल। सर बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लेंगे तो sir total, uh, systematic risk of portfolio भी निकल सकता है, यस, और दोनों को ऐड कर देंगे तो टोटल रिस्क आ जाएगा। सबसे पहले बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकला, उसके बाद सिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकल गया, beta square variance of market, फिर अनसिस्टमैटिक रिस्क और दोनों को ऐड कर दिया तो ये आ गया टोटल रिस्क। पर मैंने कहा यार स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल ही दिया करो, तो मैंने स्टैंडर्ड डेविएशन चाहे बोले ना बोले स्टैंडर्ड डेविएशन आप निकाल दिया करो, ठीक है, मतलब बाद में आप रूट कर दिया करो, ठीक है सर। क्या ये हमारे एग्जाम का क्वेश्चन है, AFM मॉड्यूल का क्वेश्चन है? यस, टी वाई के 37। हमारी बुक का क्वेश्चन नंबर 42, टी वाई के 14, पेज नंबर 6.68। आराम से करते हैं, अच्छा क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन, रिलैक्स हो जाओ। सर इसी टाइप का और कोई क्वेश्चन है क्या? वो बाद में देखेंगे, पहले इसकी बात करें। सर स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा मतलब टोटल रिस्क, और कोरिलेशन दे रखा, पीएम करके भी लिखता है, ठीक है, पी का मतलब कोरिलेशन, किसके साथ कोरिलेशन है सर? मार्केट के साथ कोरिलेशन है, ठीक है। स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट दे रखा है, मांग क्या रहा, what is the sensitivity, मतलब sir beta of each stock with respect to the market, क्या बीटा निकल सकता है? सर कोरिलेशन दिया, बीटा का फॉर्मूला था standard deviation of X, standard deviation of market into correlation, निकल गया ना सर, ये बीटा निकल गया, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं। सर कोवेरियंस मांगा है अमंग द वेरियस स्टॉक्स, मतलब, मतलब कोवेरियंस यार ए का बी के साथ, ए का सी के साथ, बी का सी के साथ कोवेरियंस। तो सर कोवेरियंस मार्कोविट्ज वाला मांगा है कि शार्प वाला? बेटे मैंने कहा ना आपको सिर्फ दिमाग के चलाना है ये वाला formula, beta A beta B variance of market. तो सबसे पहले ए और बी का, तो सर ए और बी का बीटा, बीटा तो निकाला होगा, ए और बी को मल्टीप्लाई किया और वेरिएंस ऑफ मार्केट कर, तो सर ये भी हो गया, ठीक है। इसके अलावा पॉइंट नंबर 3 में क्या मांगा है, what would be the risk of portfolio consisting of all the three stocks equally, total risk मांगा है।
तो सर वेटेड एवरेज वाला कर लेंगे, A plus B plus C square, वही वाला मैंने, ओके ये वाला मैंने काम किया, ए और बी, ए और सी और बी, बाकी तो आपको पता है, और वन थर्ड वन थर्ड रखा है तो आंसर आ गया फोर्टी, ये आ गया दो सौ point two four percentage square variance में, पर मैं हमेशा स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया करता हूँ। ठीक है सर, सिंपल था ये। आगे चले sir, beta of portfolio consisting of equal investment in each stock. Sir beta of portfolio निकालना, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो अगर इक्वल है तो ठीक है ना सर, ये बीटा है डिवाइडेड बाय थ्री कर लेंगे तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो आ जाएगा। फिर what is the total systematic और अनसिस्टमेटिक, सर टोटल रिस्क तो ऑलरेडी निकल गया था, यस बेकार का क्वेश्चन है सर, टोटल रिस्क निकला था। अब बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाला है आपने तो यहाँ क्या निकल जाएगा सर, सिस्टमैटिक रिस्क भी निकल गया। अब टोटल में से सिस्टमैटिक माइनस करोगे तो अनसिस्टमेटिक रिस्क। सर इसको लास्ट में देखने की जरूरत, फॉर्मूले की वजह से देख सकते हो, बाकी मुझे ऐसा कुछ स्पेशल नहीं लग रहा है कि इस क्वेश्चन में कुछ खास बात है। अभी प्रैक्टिस कर लो तो लास्ट में देखना नहीं। Sir question number forty six, forty six में कोई कुछ खास बात नहीं है, आर एफ दिया, ये दिया है, थर्टी फाइव है, स्पेसिफिक स्टैंडर्ड डेविएशन मतलब अनसिस्टमेटिक रिस्क हो जाएगा सर ये पॉइंट एट, अच्छा ये ट्वेंटी फाइव दिया तो सिक्स ट्वेंटी फाइव, ठीक है ये हो जाएगा, ये होमवर्क। ये वाला क्वेश्चन अच्छा है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव क्वेश्चन अच्छा है। अगर मैं कहूँ लास्ट डे रिवीजन में तो ये वाला क्वेश्चन भी मैं सेलेक्ट करूँगा, क्योंकि इसमें पूरा की पूरा रिवाइज, एक ये वाला क्वेश्चन है और एक आगे क्वेश्चन मिलेगा, दो क्वेश्चन बहुत होते हैं इसके। तो देखिए, following are the detail of portfolio consisting of three shares, फिर थ्री हो गया, वेट दिया है, बीटा दिया है, रिटर्न भी दे रखा है और वेरिएंस भी दे रखा है। बस ये एक समस्या सुनो, परसेंटेज में नहीं दे रखा है, तो आगे जो काम करोगे दस परसेंट की जगह दस परसेंट ना लिखकर जीरो पॉइंट वन जीरो लिख देना भाई, दस डिवाइडेड बाय हंड्रेड कर देना, बस इतनी सी बात थी। ओके, इसके अलावा कोवेरियंस उन्होंने निकाल कर दे दिया, मैंने कहा निकाल कर दे दिया तो अब बाद में सोचेंगे निकाल कर दिया तो क्या करेंगे। सबसे पहले पोर्टफोलियो बीटा निकालो बोल रहा हूँ, पोर्टफोलियो बीटा निकालना बच्चों वाला काम है। ये वेट दिया है और ये बीटा किधर गया, ये बीटा दिया तो ये आ गया पोर्टफोलियो बीटा पॉइंट सिक्स सिक्स।
सर इसके बाद बोला है रेसिडुअल वेरिएंस ऑफ ईच, मतलब अनसिस्टमैटिक रिस्क कैसे निकलेगा भाई? सर टोटल दिया है, सिस्टमैटिक निकाल लेते हैं, ये मालूम है, बीटा मालूम है, सिस्टमैटिक निकाल लेते ओके। और टोटल में से हमने सिस्टमैटिक माइनस कर दिया तो क्या आ गया? अनसिस्टमैटिक आ गया। ये करना पड़ेगा। आप सोच रहे हो कि मेरे साथ साथ हवा में पढ़ोगे तो ऐसा नहीं होगा, बनाना ही क्वेश्चन को। मैंने एलडीआर लिखा मतलब बनाना है। ओके, अब सर कैसे निकला? मैंने कहा कि बस ये किया तो ये क्या निकल गया मेरा? अनसिस्टमैटिक रिस्क निकल। सर पॉइंट नंबर वन और टू में तो कोई खास बात नहीं है। Point number three, portfolio variance using Sharpe index model. Sharpe index model, portfolio variance बोला, वेरिएंस मतलब portfolio risk, Sharpe index model. Sharpe index में बस इतनी सी बात है कि कोवेरियंस कौन सा लेना। सर यहाँ कोवेरियंस ये वाला आएगा शार्प में, तो सर ये जो दिया है या यही वाला उठा ले तो उठा लेता, लेकिन अलग से मार्कोविट्स का भी पूछा है। तो अब इस कोवेरियंस को मुझे किसके हिसाब से मानना पड़ेगा? सिंपल सी बात है, या तो कैलकुलेट करके देख लो, पर इतनी जरूरत नहीं है। मैं क्या बोल रहा हूं, अगर ये कोवेरियंस दिया तो ये मार्कोविट्स वाला ही दिया होगा। सर अगर ये मार्कोविट्स नहीं लिख-, लिखा रहता तो यही वाला कोवेरियंस उठाकर लिख देता, प्लीज प्लीज प्लीज। तो क्या अब मैं portfolio variance Sharpe index model में इस कोवेरियंस का यूज करूंगा? नहीं, अब मैं करूंगा बीटा ए बीटा बी, और इसके लिए ये वाले कोवेरियंस का यूज करूंगा। अगर ये नहीं मांगता नीचे वाला तो फिर जो कोवेरियंस दिया इसी को उठाकर कर देता। बस यही समझाना था, बाकी तो रिपीट हो रही है चीजें, आप आराम से कर लोगे, ठीक है। तो ये जो दिया उस कोवेरियंस को यूज कर लिया। ओके, थक गया सर, कोई बात नहीं, ब्रेक ले लो, वीडियो स्टॉप कर दो, ब्रेक ले लो, उसके बाद देख लेना। आगे चले। सर इस क्वेश्चन में कुछ खास बात थी कि कोई खास बात नहीं थी, इसको नहीं भी करोगे तो जैसे इस क्वेश्चन में portfolio variance using Sharpe index model, तो यहाँ कोवेरियंस दिया ही नहीं है, वो तो बीटा वाला यूज करना पड़ेगा। अच्छा, इस क्वेश्चन में क्या खास बात है, ये क्वेश्चन अच्छा है सर, इसको भी, इसको भी मैं एलडीआर में डाल रहा हूँ। दो क्वेश्चन इसके मैंने एलडीआर में डाला क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। सर टी वाई के 17 पेज नंबर 6.6 तैयार हो, 2 लाख रुपए लगाना है, या तो पूरा पैसा एक्स में लगाइए, या तो पूरा वाई में लगाइए, या तो 60% एक्स में लगाइए और 40% वाई में लगाइए। कैसे आया 60-40, मेरे ख्याल से आप समझदार हो, ठीक है।
आगे लिखा है average annual return earned by the mutual fund X and Y. बोले एक्स में हमने पंद्रह परसेंट कमाया और वाई में हमने फोर्टीन परसेंट कमाया, ठीक है। रिस्क फ्री है टेन परसेंट और आर एम दिया है ट्वेल्व परसेंट। कोवेरियंस दिया, कोवेरियंस मैट्रिक्स दिया, एक्स का एक्स के साथ, एक्स का वाई के साथ, एक्स का मिक्स का मतलब क्या है सर? मिक्स, मिक्स का मतलब होता है मार्केट, पोर्टफोलियो मत समझना। इस तरह से कोवेरियंस मैट्रिक्स दिया हुआ है, ठीक है। You are required to calculate variance of return from X, Y and market. Sir variance का मतलब, वेरिएंस का मतलब होता है standard deviation of X square निकालना, standard deviation of Y square निकालना, standard deviation of market square. तो अगर मैं बोलूं कि सीधा सीधा 4.8 लिख सकता हूं, yes, standard deviation of X square. लेकिन बहुत सारे बच्चे बोलते नहीं यार ये कैसे हो सकता, तो मैंने फॉर्मूले से समझाने की कोशिश किया, सुनना ध्यान से। कोवेरियंस एक्स वाई का फॉर्मूला क्या है sir? Standard deviation of X, standard deviation correlation X Y, यही होता है। हाँ सर। अगर मुझे कोवेरियंस एक्स एक्स का निकालना है तो सर ये तो दिया है 4.8, कोवेरियंस मैट्रिक है, ओके सर। और एक्स एक्स को एक्स स्क्वायर लिख देता हूँ, और एक्स का एक्स के साथ क्या कोरिलेशन है सर? वन ही तो होगा, ये पागलपन है, एक्स एक जैसा मूवमेंट, तो इसको मैंने वन लिखा। तो सर वेरिएंस ऑफ एक्स कितना आएगा? 4.8, 4.8 ही तो आना था। तो वेरिएंस ऑफ वाई कितना आएगा? 4.20, और वेरिएंस ऑफ मार्केट कितना आएगा? 3.1। ठीक है, टाइम पास था सीधा। एक्स का एक्स के साथ मल्टीप्लाई, एक्स का एक्स के साथ 4.8, ठीक है। इसके अलावा उन्होंने पोर्टफोलियो रिटर्न, बीटा, पोर्टफोलियो, सब पोर्टफोलियो से रिलेटेड, सब पोर्टफोलियो का रिटर्न कैसे निकलेगा। अब यह रिटर्न कौन सा मांग रहा है? अगर मैं कहूं इसका हमको रिटर्न दिया है, इसका रिटर्न दिया है, इसमें अस्सी साठ परसेंट पैसा लगाना, इसमें चालीस परसेंट पैसा लगाना, तो पोर्टफोलियो का रिटर्न तो निकल गया। यस सर, पॉइंट से। अब बीटा का क्या फॉर्मूला है sir? Beta covariance X M और, और एक्स और मार्केट का बीच का कोवेरियंस, एक्स और मार्केट सर 3.370 divided by three point. Sir beta भी निकल गया इंडिविजुअल, तो पोर्टफोलियो बीटा भी निकल गया। अब पोर्टफोलियो वेरिएंस कैसे निकले?
सर ये स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स दिया है और उसमें पॉइंट सिक्स है और वाई उसमें पॉइंट फोर है। सर ये फोर पॉइंट थ्री कहाँ से आया है? एक्स और वाई के बीच में covariance. Sir, sir beta beta करके निकालेंगे? नहीं, मैंने कहा अगर दिया है तो उसको चैलेंज नहीं करो। एक्स और वाई, सर एक्स और वाई के बीच में क्या दिख रहा है? फोर पॉइंट थ्री, ठीक है, उसी को यूज। तो ये आ गया four point four seven two. Standard deviation निकालना तो इसको स्क्वायर रूट करके आ गया टू पॉइंट वन वन फाइव। अब एक्सपेक्टेड रिटर्न मांगना, अब ये दिक्कत की बात है ना, ये मुझे समझ में नहीं आता। सर वन हो गया, टू हो गया, expect return, systematic risk and unsystematic risk निकालना। और सर ये क्या है, ये पास्ट में कम आया। एक्सपेक्ट रिटर्न एक्चुअली वो बोलना चाह रहा था कि आप केई निकालो, केई, क्योंकि सीएपीएम के लिए उसने हमको आरएफ दिया और आरएम दिया, इसलिए वो बोलना चाह रहा था कि केई निकालो। शब्द लिख दिया एक्सपेक्ट रिटर्न, ठीक है, पर किसका निकालना, एक्स का कि वाई का कि पोर्टफोलियो का? उन्होंने तीनों निकाल दी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एक्स का, वाई का और पोर्टफोलियो का, सारी चीजें सेम सेम रहेगी, सिर्फ बीटा में चेंज हो गया तो ये निकल गया। सर सिस्टमैटिक रिस्क निकालना किसका, एक्स का कि वाई का कि पोर्टफोलियो का? उन्होंने तीनों का निकाला, एक्स का बीटा, वाई का बीटा, पोर्टफोलियो का बीटा, तो सिस्टमैटिक रिस्क भी निकल गया। सर अनसिस्टमैटिक रिस्क सिंपल है, टोटल रिस्क हमको मालूम है, उसमें से सिस्टमैटिक रिस्क माइनस कर दिया तो अनसिस्टमैटिक रिस्क निकल, ठीक। सर ये कब निकाला था? ये निकाल चुके हो भाई, ये निकाला था फोर पॉइंट फोर सेवन। इसके बाद म्यूचुअल फंड की चीजें पूछा है, क्या क्या पूछा है सर? एक तो उन्होंने पूछा शार्प रेशियो, शार्प रेशियो हमको मालूम है, एवरेज रिटर्न कितना कमाया divided by standard deviation, Sharpe ratio higher is better. दूसरा ट्रेनर रेशो, हालाँकि ये ट्रेनर रेशो आपको म्यूचुअल फंड में पढ़ना है पर कोई दिक्कत नहीं, यहाँ भी रिस्क प्रीमियम आएगा, पर यहाँ टोटल रिस्क लेता है और यहाँ क्या लेता है, सिस्टमैटिक रिस्क लेता है ट्रेनर में। और अल्फा तो जैसे कर रहे थे वैसे करेंगे, एवरेज रिटर्न माइनस के। ये डिटेल में समझना कहाँ, म्यूचुअल फंड में आता है ये, और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यहाँ से आएगा ही आएगा, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन था, एलडीआर क्वेश्चन है ये। ओके, ब्रेक लेता हूँ दो मिनट का, आपके लिए तो नहीं है, मैं तो पाउस करके फिर से रीस्टार्ट कर दूँगा, और फिर करेंगे हम arbitrage pricing theory and portfolio rebalance, खत्म, ठीक है जी, ओके सर। चलो तो हम लोगों ने मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी पढ़ा था, मैंने दो मिनट का ब्रेक लिया था, और सर इसके अलावा हमने सी ए पी एम पढ़ लिया, खत्म हो गया सी ए पी एम। आगे बढ़े, यस सर।
अब कुछ बचा नहीं है, अब खत्म होने वाला। APT, arbitrage pricing. Sir CAPM क्या बोलता था? सीएपीएम ये बोलता था, एमपीटी क्या बोलता था? एमपीटी सर ये बोलता था, मॉर्कोविट्ज ये बोलता था कि अलग-अलग स्टॉक्स में पैसा लगाइए जिसका आपस में कोरिलेशन नेगेटिव है, तो अनसिस्टमेटिक रिस्क को डाइवर्सिफाइड कर किया जा सकता है, मतलब, अ, रिड्यूस किया जा सकता है। ठीक है, सीएपीएम क्या बोला? सीएपीएम बोला कि भाई इकोनॉमी डाउन होगा, इकोनॉमी डाउन होगा तो पूरा जितने भी स्टॉक्स में पैसा लगा हुआ है सब डाउन होगा, तो चलो ना उसको मैनेज करते हैं। सीएपीएम के साथ दिक्कत थी, उन्होंने इकोनॉमी का मतलब सिर्फ सेंसेक्स या निफ्टी लिया है, जबकि एक्चुअल में इकोनॉमी को जो कैप्चर की जाती है इकोनॉमी, वो सेंसेक्स या निफ्टी भी है एक फैक्टर, इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं। This is multi factors model. उन्होंने कहा यार जीडीपी ये भी तो एक है, इकोनॉमी को कैप्चर करता है। जीडीपी के अलावा, अ, inflation rate, interest rate, exchange rate, आप सिर्फ सेंसेक्स या निफ्टी को कैसे एक ही फैक्टर कैसे ले सकते हो? आप सिंगल इंडेक्स यूज नहीं कर सकते, आप सिंगल फैक्टर यूज नहीं कर सकते, आपको मल्टी फैक्टर्स यूज करना पड़ेगा। यही इन्होंने आर्बिट्रेज प्राइसिंग थियरी में बताया है। ये सब लिखवाया हूं, ओके, ये चाहो तो पढ़ लेना, चाहो तो छोड़। It means CAPM जो है वो सिंगल फैक्टर मॉडल है, सिर्फ सिंगल फैक्टर, और वो सिर्फ किसको कैप्चर करता है? इंडेक्स प्रीमियम को। जबकि एपीटी में फैक्टर एक जीडीपी भी हो सकता है, दूसरा फैक्टर इन्फ्लेशन भी हो सकता है, ऐसे बड़े सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, इसलिए इसका नाम क्या है? Multi factors model. मतलब सर कुछ करना नहीं है, बस यहाँ यहीं तक खत्म होता था सीएपीएम, अब एपीटी आगे भी खत्म होगा। बाकी इसका लॉजिक मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा रखा है। ओके, तो सर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल कुछ नहीं है भाई, आरएफ दिया रहेगा, इन्फ्लेशन का रिस्क प्रीमियम दिया रहेगा, रिस्क प्रीमियम, और उसको फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे। सर इंटरेस्ट का रिस्क प्रीमियम फैक्टर से मल्टीप्लाई, एपीटी का आंसर आ जाएगा, और ये आ गया 17.1%, बिल्कुल सिंपल है। ओके, ये वाला जो एग्जाम्पल है ये इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है। सर आरएफ दिया है, रिस्क प्रीमियम दिया है, और इसका रिस्क प्रीमियम ठीक है सर, और सर और एक फैक्टर है जिसका रिस्क प्रीमियम दिया है, एक रिस्क प्रीमियम, दूसरा रिस्क प्रीमियम, उसका बीटा, उसका बीटा, तो क्या ए का एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल सकते हो? हाँ sir, 6 factor risk premium 1 into beta 1, factor risk premium into beta 2। ऐसे किसका निकालोगे सर? बी का निकालेंगे। सर ये क्वेश्चन मार्क क्यों आपकी कॉपी में सही लिखा, ये तो मैं समझाने के लिए क्वेश्चन मार्क लगाया।
सपोज, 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 सुनना ध्यान से, we invest in 80% in stock A. Sir इसमें हम 80% लगा रहे, 80%, तो इसमें कितना लगाएँगे? 20%, ठीक है सर। देन फैक्टर सेंसिटिविटी 1, मतलब सर ये जो बीटा 1 है ना, ये पोर्टफोलियो का चाहिए, आराम से हो जाएगा सर। पोर्टफोलियो 1.2 इंटू 0.8, 0.5 इंटू 0.2, खत्म ना यार, वही मैंने किया है, ठीक है। एमसीक्यू उसके लिए तैयार रहो, कल बात करेंगे इस मैटर। सपोज ये इंपॉर्टेंट है, suppose we want to create a portfolio so that factor sensitivity 2, ये जो फैक्टर सेंसिटिविटी 2 है पोर्टफोलियो का, इसका वेटेड एवरेज 1 आना चाहिए। तो बताइए इसमें कितना पैसा लगाए और इसमें कितना पैसा, आराम से काम हो जाएगा। हाँ सर हो गया, हो गया, हो गया, क्या हो जाएगा, कहाँ है, नहीं है, ये किया है सर। सर हमको रखना है 1, यस, और इसका हमको 0.9 मालूम है, यस, इसका 1.5 मालूम है, तो आंसर आ जाएगा ये वेट ऑफ ए और ये आ गया वेट ऑफ, दैट्स इट। तो ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54 टी वाई के 40, पेज नंबर 6.77। ओके सर, पढ़े। बोले भाई चार जो पूरा मार्केट है उनको उन्होंने अवेलेबल स्टॉक्स है चार कैटेगरी में बांट दिया पूरे मार्केट को, small cap growth, value, large cap growth और लार्ज कैप वैल्यू, ठीक है। Mister Nirmal Kumar also estimate the weight of the above category, और वेट्स भी बता दिया कि अब मार्केट में इसका वेट कितना, इसका वेट कितना, इसका वेट, ये वेट्स भी बता दिया उन्होंने। और टोटल मिलाकर फैक्टर 1, फैक्टर 2 और फैक्टर 3, तीन फैक्टर लिया। सर फैक्टर 1 कौन सा बेटे, ये बीटा वाला है, मतलब जो CAPM में यूज होता है, और बाकी एक बुक प्राइस और एक इन्फ्लेशन, हमको क्या फर्क पड़ता है। और सर आरएफ कितना दे रखा है, 4.5%। Using ABT determine the expected return on market index. Expected return on market. Sir सुनो, हाँ बोलो सर, सबका रिटर्न निकाल लेते हैं, मतलब स्मॉल कैप ग्रोथ का किसके हिसाब से, एपीटी के हिसाब से। कैसे निकालोगे सर, दिस मतलब आरएफ दिया, RF plus factor risk premium into beta, factor risk premium into beta factor, तो ऐसा स्मॉल कैप ग्रोथ का निकल जाएगा, फिर वैल्यू का, फिर इस तरह से काम करके सबका अलग-अलग कर सकते हैं। यस सर, अल्टरनेटिव हम पोर्टफोलियो बीटा निकाल सकते हैं, वैसे भी जो मर्जी वो कर, कर लीजिए। मुझे एक्सपेक्टेड रिटर्न किसका निकालना, पोर्टफोलियो।
तो सर हमने क्या किया, calculation of expected return of using APT, weighted average beta निकाल लिया। चलो ये भी ठीक है, शॉर्टकट मारा हमने। और वेटेड एवरेज बीटा कैसे निकाला आप भी समझदार हो ना सर। ये सब जो है ना इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया वेट से, फिर ये सब जो है इसको वेट से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, वेटेड एवरेज बीटा निकल गया। Factor one, factor two, factor three, और इसका बीटा तो वन ही होना चाहिए ना, मार्केट का बीटा तो वन ही होता है। अब समझ रहे हो ना यार, ये सब मिलाकर मार्केट है, जब इसका वेटेड एवरेज करूँगा तो वन ही तो आना चाहिए। ओके सर, और उसके बाद फिर मैंने इसको इक्वेशन में डाल दिया तो ये आ गया seven point seven five two five. Alternative answer possible है, आंसर इतना ही आएगा, अल्टरनेटिव सो प्रेजेंटेशन पॉसिबल। ओके, आगे क्या बोला है, using CAPM determine expect return of market index. CAPM से, सीएपीएम मतलब वो कह रहा भाई आप इसको यूज मत कीजिए, इसको यूज मत कीजिए, बस इसी को यूज कीजिए। चलो तो हो गया फिर तो। तो पोर्टफोलियो बीटा निकाल के भी कर सकता हूं, पर मैंने इस बार अलग-अलग किया और फिर वेटेड, ताकि मैं दोनों टाइप का करवा दूं। मैं पोर्टफोलियो बीटा निकाल सकता था सर, वन था पोर्टफोलियो बीटा तो वन था, तो R M is equal to फिर तो वो तो eleven point three five percent आ जाता। खैर ठीक है सर, समझ गया, सी ए पी एम के हिसाब से निकालना था। ठीक है sir. Mister Nirmal Kumar wants to construct a portfolio, सिर्फ स्मॉल कैप और लार्ज कैप ग्रोथ में पैसा लगाना चाहते हैं, स्मॉल कैप वैल्यू और लार्ज कैप ग्रोथ, ठीक है, ताकि टारगेट बीटा मतलब इसकी बात कर रहा है, इन दोनों का वेटेड एवरेज करें तो कितना आना चाहिए, वन। तो बताइए कंपोजिशन बताइए, आराम से हो जाएगा, इसमें मुझे ज़्यादा समझाने वाली बात नहीं। ठीक, ओके सर, इसमें कुछ करवाना नहीं। देखा जाए तो क्वेश्चन में कुछ खास बात नहीं थी, इसलिए सर ये लास्ट डे रिवीजन चाहो तो डाल दो, पर मुझे नहीं लगता कि इसकी ज़रूरत पड़ेगी, मतलब मैं सिर्फ यूनिक क्वेश्चन ढूंढ रहा हूँ। एग्जाम्पल नंबर थर्टी, अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है सर। ये है स्टॉक ए, इसका बीटा, इसका बीटा, स्टॉक बी, इसका बीटा, इसका बीटा, और सर इसका एपीटी के हिसाब से एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया हुआ। एपीटी के हिसाब से कहाँ लिखा भाई, ये मेरा एग्जांपल है, मैं बता रहा हूँ ना, एपीटी के हिसाब से दिया है और इसका भी एक्सपेक्टेड रिटर्न एपीटी के हिसाब से दिया है, रिस्क फ्री दिया है। सर एपीटी के हिसाब से एक्सपेक्टेड रिटर्न कैसे निकालते हैं? Expected return is equal to R F plus factor risk premium one into beta one plus factor risk premium two into beta two.
अब मैं आपसे कह रहा हूँ, क्या हाँ ये दिया है, यस, क्या ये भी दिया है, यस, क्या ये भी दिया है, ये भी दिया, तो ये तो निकाल ही सकते हैं ना यार। तो वही बोल रहा factor risk premium, factor risk premium 2। पर सर कैसे निकालेंगे, दो दो मिसिंग है बेटे बेटे बेटे, मैं कह रहा हूं और एक कंपनी का तो दिया है, तो साइमल्टेनियस इक्वेशन बना के काम कर सकते हैं, वही मैंने किया। ओके, कैलकुलेशन ऑफ, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है इसलिए मैं डिस्कस कर रहा हूँ। Factor risk premium 1 and 2, sir ये इक्वेशन बना लिया, अब 6 को इधर से माइनस कर दिया मैंने यहीं की यहीं से, तो ये आ गया। और उसके बाद फिर आपको साइमल्टेनियस इक्वेशन आता है मेरे ख्याल से, मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, तो ये आंसर आपका आ जाएगा। ठीक है, इस पर प्रैक्टिस कर लेना, ये अच्छा है। ये वाला है आपका एलडीआर क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन तो आपको करना ही पड़ेगा, चाहे आपने कितनी भी प्रैक्टिस कर रखा है। सर ये जो क्वेश्चन है ये टी वाई के 15 है, बस यहाँ थोड़ा सा उन्होंने फिगर चेंज किया, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये समझ लो वो वाला कर लेना टी वाई के 15, एक ही क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन है, बस उन्होंने यहाँ पॉइंट एट लिख रखा है, डजंट मैटर। ओके देखिए सर, यस देखते हैं, ये आओ सर, इसमें एक्स है और वाई है और रिस्क फ्री है, और रिस्क फ्री का बीटा तो जीरो है। फैक्टर 1 दे रखा है उसका बीटा, फैक्टर 2 दे रखा है और एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल कर दे दिया। ठीक है सर, इसका मतलब ये आर एफ है, हाँ ये आर एफ है, ये आर एफ है। It is assumed that security returns are generated by two factors model. ठीक है भाई मिस्टर कपूर, ओके अब, अब ध्यान से समझना, बोले उनके पास 1 लाख रुपए ऑलरेडी है, यस, और शॉर्ट सेल किया है 50,000, तो अब कितना होगा 1 लाख पचास। शॉर्ट सेल समझ में आता है, अब ये मत बोलना कि नहीं आता, जमाने भर का क्वेश्चन किए हुए शॉर्ट सेल। सर 1 लाख रुपए खुद के पास है और शॉर्ट सेल किया तो हमारे पास 50,000 और आ गया, तो टोटल हो गया 1,50,000। और जो 1,50,000 है वो हमने सिक्योरिटी एक्स में इन्वेस्ट कर दिया। तो what is the sensitivity of mister Kapoor portfolio to two factors, तो वेट निकालना पड़ेगा सबसे। खुद का पैसा कितना है 1 लाख, शॉर्ट सेल कितना किया 50,000, और टोटल मिलाकर 1,50,000 रुपया लगा दिया। सबसे इंपॉर्टेंट है एक्स में कितना पैसा लगा है। सर जितना हमारे पास है उससे ज्यादा, हाँ मैंने कहा हमेशा नीचे क्या होता है on fund. Please please please, ये आपको परेशान करेगा, ये तो जैसे तैसे संभाल जाओ लोगे, पॉइंट नंबर 2 में और परेशानी होगी।
वन पॉइंट टू, और वाई से शॉर्ट सेल किया था मतलब बोरोइंग टाइप का यार, माइनस पॉइंट फाइव। बस यही समझ में आ गया ना। अब क्या करना है, अब उसने कहा कि पोर्टफोलियो का बीटा बताइए, तो हो जाएगा पोर्टफोलियो का बीटा। सर फैक्टर वन है एक्स और वाई, और इसका एक्स और वाई, और फटाफट से काम हो जाए, इस पे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं, यहाँ तक ठीक है। पॉइंट नंबर टू परेशान करने वाला, अब पॉइंट नंबर टू पढ़ो पढ़ो पढ़ो। सर मिस्टर कपूर बोरो एक lakh at the risk free rate, एक लाख रुपए और बोरो कर रहा है। यस, ये सर खुद के पास कितना है एक लाख, और बोरो कितना किया एक लाख, तो टोटल कितना हो गया दो लाख। और क्वेश्चन में लिखा है कि इन दो लाख को, खुद का एक लाख है और बोरो की एक लाख, दो लाख को एक्स और वाई का वेट वैसे ही रहेगा जैसे पहले था। मतलब इसका वेट कितना है वन पॉइंट फाइव, इसका वेट कितना है माइनस पॉइंट फाइव, तो ये वेट ऐसा ही रहेगा। सर कहाँ लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है सर, मैं आपको बता दूं। मिस्टर कपूर बोरो करेगा एक लाख, ठीक है, और जो उसने बोरो किया है और जो उसके पास ओरिजिनल है एक लाख रुपए, उसको एक्स और वाई में उसी रेशियो में लगाओगे जो पहले था। और पहले रेशियो क्या था वन पॉइंट फाइव और माइनस पॉइंट फाइव। ये वाला पॉइंट नहीं बनता है बच्चों से, क्योंकि मेरे पास समय भी नहीं है, मैं ज़्यादा बात कर नहीं सकता, इस रेशियो में बांट दिया। ओके, तो इधर कितना लगाया एक्स में तीन लाख और वाई में माइनस एक लाख, ठीक है। एक्स का वेट हमेशा नीचे ऑन फंड रहेगा, मैंने पहले ही बोला था। तो ये आ गया थ्री, सर ये आ गया माइनस वन, और रिस्क फ्री का आ गया माइनस वन, टोटल करोगे तो वेट का टोटल वन आ गया। और फिर तो सर वेटेड एवरेज कर ही लेंगे, ठीक है। ओके सर, मैंने पहले ही बोला था अच्छा क्वेश्चन है। What is the expected return premium of factor two? Sir मतलब फैक्टर रिस्क प्रीमियम टू मांग रहा है। यस, अभी किया था साइमल्टेनियस इक्वेशन। हद करता है, अ, आईसीएआई, उन्होंने एक अल्टरनेटिव बता रखा है कि यार रिस्क प्रीमियम तो ये भी है ना पंद्रह माइनस दस और बीस माइनस दस, ऐसा भी कर रखा है, तो जिसका दिल कर रहा वैसे कर लेना। मतलब यार फैक्टर रिस्क प्रीमियम बोले देखो ना यार पंद्रह माइनस दस पांच परसेंट और बीस माइनस दस, क्या लॉजिक है भाई। फैक्टर रिस्क प्रीमियम टू मांग रहा है, आप कुछ भी करके दिखा रहे हो। साइमल्टेनियस इक्वेशन से काम होना था और वही काम मैंने यहाँ करवाया। वन टू और काम किया तो फैक्टर रिस्क प्रीमियम जीरो आ गया और फैक्टर रिस्क प्रीमियम six point six seven, ये भी कर रखा है इंस्टीट्यूट ने, ये ज़्यादा लॉजिकल है, वो तो कुछ भी कर रखा है। ये कर लोगे, इक्वेशन सॉल्व करना आपको आता है। तो ये वाला क्वेश्चन भाई एग्जाम से पहले देखकर ही जाना पड़ेगा, नहीं हो सकता आपसे। आप अब भी कितने भी अच्छे से बना लो, एक दिन पहले आपको करना ही पड़ेगा, तभी याद रहेगा। Okay sir.
क्वेश्चन नंबर 53, इस बार के पेपर में आईसीएआई ने हद कर दी। ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया था कॉन्सेप्चुअली गलत है, वो कॉन्सेप्ट गया तेल लेने। सबसे पहली बात इंस्टीट्यूट ने तो हद कर दिया, इस क्वेश्चन को उठाया और वो चार था ना small cap growth small cap उसके साथ मिक्स करके दे दिया। बच्चों की हालत खराब हो गई इस क्वेश्चन, मतलब यार दोनों को क्वेश्चन वो मिक्स करके दिया, वहाँ दिमाग चलाना पड़ता। तो वो क्वेश्चन करवाओगे कि हाँ इस बार का पेपर मैं करवाऊँगा ना अभी दो चार दिनों में, तो ये वो करवा दूँगा, ठीक है, ओके। सर इसमें क्या है वैसे स्पेशल? इसमें कुछ नहीं है। इनका यह कहना है हमारा अनुमान, बिल्कुल ध्यान से समझना सर, कितना रिटर्न कमाया हमको ये निकालना, ठीक, एपीटी के हिसाब से कितना रिटर्न होना चाहिए। सर आरएफ कितना है? 9.25 परसेंट, 9.25 परसेंट। हमारा अनुमान क्या था, मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूं, इसकी सर हमारा अनुमान था कि इन्फ्लेशन रेट 5.5 बढ़ेगा, इन्फ्लेशन रेट आएगा 5.5, जबकि इन्फ्लेशन रेट की एक्चुअल में कितना चेंज हुआ है सर? 7%। तो बताओ कितने परसेंट का चेंज हुआ है सर? 2% इन्फ्लेशन ज्यादा रहा। अगर इन्फ्लेशन 2% ज्यादा है तो बीटा कितना है? 1.75। इन्फ्लेशन के बढ़ने से हमारे स्टॉक पे तो 2 इंटू वन पॉइंट सेवन फाइव का फर्क पड़ता है ना यार। तो एपीटी के हिसाब से रिटर्न कितना है? मतलब सर एक्चुअल माइनस एक्सपेक्टेड की है, यस, डिफरेंस, और जो डिफरेंस आया उसको मैंने बीटा से मल्टीप्लाई कर दिया। हमने क्या हुआ, हमने क्या सोचा था? अगर हमने सोचा था कि इंटरेस्ट रेट 7.75 हो गया और हो गया सर 9, तो यार हमें भी तो ज्यादा चाहिए। और कितना डिफरेंस, जो डिफरेंस आया उसको मल्टीप्लाई किया तो वो जो डिफरेंस आया, कुछ नहीं कर रहे हो सर, ये क्या है, this is factor risk premium into beta किया तो ये डिफरेंस आया, और ये जो इसमें आर एफ ऐड कर दिया तो रिटर्न आ गया 7.40। मैंने इसके पीछे बहुत कहानी सुना रखा है, यहाँ वो कहानी डिस्कस नहीं कर सकता, कहानी डिस्कशन का टाइम भी नहीं। ओके सर, ये हमारे AFM मॉड्यूल का है कि यस सर इसमें कुछ सुधार हुआ, कुछ सुधार नहीं हुआ। ओके तो देखा जाए तो एपीटी खत्म हुआ, 3 क्वेश्चन है। अगर मेरी नज़रों से देखो तो तीनों क्वेश्चन ही करना पड़ेगा आपको, पर ठीक है मुझे वो वाला क्वेश्चन ज़्यादा अच्छा लगा। तो कौन से लास्ट डे रिवीजन क्वेश्चंस है सर प्लीज़ बताओ। तो क्या बताऊं, आप खुद समझदार हो यार, फाइनल में हूं मैं, क्या बताऊं, खुद समझ जाओ कि यार ये वाला करना चाहिए हमको। वो आप पर पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। किसी पर्सन को कोई क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया वो उसको एलडीआर में नहीं लेगा, पर किसी को ऐसा लगा यार नहीं यार ये तो मुझे देखना पड़ेगा, तो वो उसको एलडीआर में लेगा। अब ऐसे क्यों बन गए हो, CA Final में हो कि यार नहीं सर ये, ये आप लिख कर दो, आप मैं क्या लिख कर दूं, आप खुद समझदार हो यार, और इंपॉर्टेंट तो कुछ होता ही नहीं है, ठीक है।
सर इंपॉर्टेंट होता है तो, तो अटेम्प्ट भी लग सकता है, वो आपकी रिस्क पर डिपेंड करता है। पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग या पोर्टफोलियो रिविजन, इसमें दो चीजें हो सकती, थियरी और प्रैक्टिकल। और थियरी की मैं बात करूँगा नहीं, मैं बात करूँगा सिर्फ न्यूमेरिकल की, जितना टाइम है हमारे पास। ओके सर, क्या होता था भाई, पोर्टफोलियो को रीबैलेंस करना है। ऐसा थोड़ी होता है कि एक बार आपने रख लिया, आपने शेयर मार्केट में पैसा लगा दिया और सो गए, और जो होगा देखा जाएगा दस साल बाद। मतलब यार उसको चेंज करते रहो ना यार, सिर्फ स्विच करते रहो, कभी इसमें चले गए कभी इसमें चले गए, तो इसी को आप पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग बोलते। उसमें एक स्ट्रेटजी है buy and hold. Sir buy and hold में क्या होता है? कुछ नहीं होता। बाय एंड होल्ड में मान लो हमारे पास पाँच लाख रुपए है, तो कुछ पैसे हम बॉन्ड्स में लगा देंगे और कुछ पैसे इक्विटी में। मान लो बॉन्ड्स में दो लाख पचास हजार लगा दिया और इक्विटी में दो लाख पचास हजार लगा दिया, आधा आधा पैसा, और आराम से सोते रहे, जो होगा देखा जाएगा। It means bye कीजिए और होल्ड करके रख दीजिए। मतलब सर ये एक्टिव नहीं है, एक्टिव नहीं है, इसको बोलते हैं passive, buy and hold passive bond strategy. अच्छा सर, यहां आपको कुछ नहीं करना। दूसरा है कांस्टेंट रेशियो प्लान। सर इसमें क्या होता है, इसमें होता क्या है कि हर, वो बताएगा क्वेश्चन में, हमारा टारगेट है हर महीने हमको देखना है, या फिर दूसरा और भी हो सकता है हर महीने देखना है और इसको रीबैलेंस। कांस्टेंट मिक्स का मतलब सर अभी हमने ये बराबर बराबर मिक्स किया, एक साल बाद हो सकता है सर इक्विटी ज्यादा हो जाए, यस, और हो सा-, हो सकता है कि इक्विटी हो जाए तीन लाख और बॉन्ड दो लाख पचास हजार है, तो टोटल मिलाकर तो सर पाँच पचास हो गया। फिर इसको हम मिक्स करेंगे, फिर मिक्स करेंगे, कांस्टेंट करेंगे, कांस्टेंट मतलब दोनों को बराबर करेंगे। सर दोनों को बराबर कैसे होगा, तो टोटल कितना हो गया पांच लाख पचास हजार डिवाइडेड बाई टू, तो सर दो लाख पचहत्तर हजार यहाँ करेंगे, दो लाख पचहत्तर हजार यहाँ करेंगे। सर उद्देश्य क्या रहेगा, उद्देश्य सिंपल से रहेगा कि यार इक्विटी बेच देंगे और बॉन्ड में पैसा लगा देंगे, तभी तो दोनों बराबर होगा। कांस्टेंट करते हुए चलेंगे। उद्देश्य बस इतना हो है सर इसका, क्योंकि इक्विटी बढ़ रहा है तो चीजें बढ़ गई तो बेच के थोड़ा सा फायदा कमाओ ना यार, याद है ना यार, इक्विटी बढ़ता, चीजें बढ़ती तभी तो आप बेचते हो, वो उद्देश्य। और constant proportion portfolio insurance CPPI, sir ये क्या कहता है, ये कहता है कि यार सुनो ना, चीजें बढ़ रही है तो और खरीदो ना यार, कहाँ बेच रहे हो यार, आप खुद सोचो इक्विटी बढ़ रहा है और आप बेच रहे हो, पागल हो गए हो। इक्विटी बढ़ रहा है तो आप खरीदिए, चीजें बढ़ेगी तो उधर और पैसा लगाओ ना, ये बात बोला। Okay sir, okay, that's it.
ये सब थियरी समझाया था, बहुत डिटेल में समझाया हूँ। मुझे नहीं लगता कि मुझे वापस ये सारी ये लीनियर इक्विटी ये, ये सब कुछ समझाया है, कॉनकेव कन्वेक्स। मेरे रेगुलर वाले बच्चे तो बिल्कुल ठीक है सर, बात समझ। देखिए क्वेश्चन नंबर 56, क्वेश्चन नंबर 56, एक सेकंड मुझे टाइम दो, मैं बता दूं कहाँ से क्वेश्चन है। यस सर, ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन एक्चुअली आपके AFM मॉड्यूल में पोर्टफोलियो में नहीं डला है, म्यूचुअल फंड में डला हुआ है। टी वाई के 24 पेज नंबर 8.30। ऐसा नहीं है कि फेमस क्वेश्चन है, बहुत फेमस क्वेश्चन। ठीक है, बोले रहा सुनिधि जो है वो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट टेक्निक टेस्ट करना चाहती है ऑन एन इक्विटी फंड, और कंपेयर और गेन और लॉस को कंपेयर कंपैरिजन करना चाहती है किससे, passive buy and hold. The fund consists of equity only and the ending NAV of the fund he constructed for the last 10 months are given below. ये NAV दिया हुआ है। सुनिधि जो इन्वेस्ट कर रही है वो 2 लाख रुपए इन्वेस्ट कर रही है equity in equity fund equally. Equally मतलब कितना, 2 लाख में से 1 लाख किस में इन्वेस्ट कर रही है, इक्विटी में, और दूसरा 1 लाख रुपए किसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, बॉन्ड्स में। ठीक है, और कब इन्वेस्ट कर रहे हैं, बिगिनिंग ऑफ दिसंबर 2008। And the total portfolio was rebalance. ये इंपॉर्टेंट है, रीबैलेंस कब होगा सर, जब एनएवी जो पिछला एनएवी है उससे इंक्रीज या मतलब यार बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन होगा ना, तब हम रीबैलेंस करेंगे। बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन होगा, अगर ज्यादा फ्लक्चुएशन नहीं हो रहा तो रीबैलेंस क्यों करेंगे। ठीक है, आपको क्या निकालना, आपको वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो निकालना है, किससे, कांस्टेंट रेशियो प्लान से, और उसको किससे कंपैरिजन करना है, बाय एंड होल्ड। फिर तो इक्विटी में कितना पैसा लगाना है, 1 लाख, और बॉन्ड में 1 लाख। सर कितना यूनिट्स खरीदेंगे, यूनिट्स आपको समझता है सर, 1 लाख रुपए दिसंबर के बिगिनिंग में खरीद रहा है तो दिसंबर के बिगिनिंग का एनएवी नहीं दिया है, दिसंबर एंड का एनएवी दिया है। बच्चों का कहना आप कैसे, आप 40 के हिसाब से कैसे काम कर सकते हैं बेटे, मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है ना यार। ओके सर, तो एक गलती आपको समझ में आई, ये जो है ये दिस 1 लाख रुपए खर्च करना है दिसंबर बिगिनिंग में, जिसका एनएवी हमको नहीं मालूम, हमको ये वाला लेना पड़ेगा 40 के हिसाब से। ओके, तो ये टेबल बनाना पड़ेगा, इसके बिना हो नहीं सकता। तो देखो टेबल कैसे बनेगा, एनएवी, बॉन्ड्स, इक्विटी, टोटल, और क्या करना है। तो दिसंबर में हमने 40 के हिसाब से 1 लाख रुपए बॉन्ड में, 1 लाख रुपए इक्विटी में, यस, तो टोटल मिलाकर 2 लाख रुपए लगाया, तो 1 लाख डिवाइडेड बाय 40।
सर हमने 2500 यूनिट्स खरीदा है, तो ठीक। अब सर रेट 25 हुआ तो सोचो क्या 15% से ज्यादा डाउन हो गया, तो 40 माइनस पंद्रह परसेंट, थर्टी फोर तक चल जाता, नहीं करते, पर यार ये तो बहुत ज्यादा गिर गया, तो इसकी वजह से बॉन्ड्स में तो कोई फर्क नहीं पड़ा, पर इक्विटी में फर्क पड़ गया। पच्चीस, पच्चीस हो गया ना यार, और नंबर ऑफ यूनिट्स कितना है सर 2500, तो 25 इंटू पच्चीस सौ, सर सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड हो गया, तो टोटल one sixty two five hundred. अब इसको रीबैलेंसिंग करेंगे, दोनों को इक्वल कर दो, तो one sixty two five hundred divided by two कर देंगे सर, eight one two five zero, eight one two five. इसका मतलब पहले इक्विटी था 60, अब क्या है एट वन, तो सर खरीदेंगे कितना, eight one two five zero minus sixty two five hundred, तो सर 18,750 का इक्विटी हमने बढ़ा दिया, मतलब खरीद रहे हैं, और कितने के हिसाब से, 25 के हिसाब से, तो सर 750 यूनिट्स खरीदेंगे, तो टोटल मिलाकर अब हमारे पास 3250 यूनिट्स हो जाएगा। इसी तरह से काम करते हैं और ये करते जाओगे, जहां 15% से ज्यादा डाउन नहीं होगा वहां नहीं करेंगे। और टोटल हमारा पोर्टफोलियो आ गया कांस्टेंट मिक्स से दो लाख चालीस हजार सिक्स फोर्टी सेवन, मेरे ख्याल से ये कर लोगे आप। और सर बाय एंड होल्ड से इन्वेस्टमेंट, यहां एक गलती है, इंस्टीट्यूट की गलती है। मैंने आपको क्या बताया है, बाय एंड होल्ड में 2 लाख में से 1 लाख इक्विटी में लगाते हैं और 1 लाख बॉन्ड्स में लगाते हैं। उन्होंने पूरा 2 लाख इक्विटी में लगा दिए, क्यों? और उस हिसाब से 5000 यूनिट्स और 5000 को 52 से मल्टीप्लाई कर दिया। 5000 यूनिट्स खरीदा था, कब? यहीं खरीदा था सर 5000 यूनिट्स, और होल्ड करके रखा, और फिर उसने उसको 52 से मल्टीप्लाई कर दिया, तो बोले इससे हिसाब से 2,60,000 है, तो buy and hold is better. लेकिन एक्चुअल में ये होना कैसे चाहिए था, 1 लाख डिवाइडेड बाय 40, तो नंबर ऑफ यूनिट आ जाता 2500 इंटू मल्टीप्लाई किससे होता 52, तो सर 2500 इंटू 52, तो सर 1,30,000 ये होता 1,30,000, और उधर कितना लगाया था आपने बॉन्ड्स में सर 1 लाख, तो टोटल मिलाकर 2,30,000 होता। उस हिसाब से ये स्ट्रेटेजी ज़्यादा अच्छी होती है लॉजिकली। फिर से बोल रहा हूँ, इंस्टीट्यूट ने पूरा 2 लाख इसमें लगाया। सर इंस्टीट्यूट के हिसाब से चलेंगे, चल लो। अब ये वाला क्वेश्चन आया था, कब आया था सर? वैसे ही वाला क्वेश्चन है, तो सुनिधि था, ये श्रीनिधि है, ठीक है, इसमें भी 5 लाख है। अच्छा, और क्या सेम क्वेश्चन दिखा हुआ है? यस, एग्जाम में कब आया? नौ नवंबर 2022। पर इन्होंने जो बाय एंड होल्ड किया है, इन्होंने बॉन्ड्स में 2,50,000 लगाया है और इक्विटी में 2,50,000 डिवाइडेड बाय 100 लगाया। आप देख लेना इस क्वेश्चन को।
ये एक्यूआर सर हम करेंगे कैसे भाई? बाय एंड होल्ड करना तो मैंने आपको याद करो, मैंने क्लास में करवाया हूं कि आप दोनों तरीके से कर लेना, इसमें दोनों वाला दिखा देना, बात खत्म। चले जी, ऐसा टाइम बर्बाद नहीं कर सकते हम इसके पीछे। और एक था बाय एंड होल्ड पढ़ा सर, कांस्टेंट मिक्स पढ़ा, और कौन सा CPPI, constant proportion portfolio insurance. इसका क्वेश्चन डाला नहीं है, पर ऐसा हो ही नहीं सकता कि इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आएगा नहीं, हंड्रेड परसेंट आ सकता। सर इसमें ये क्या निकाल रहा है, इसमें हम ये कहते हैं, मैं हूं चार्टर्ड अकाउंटेंट और मैं आपसे कह रहा हूं कि चलो यार मैं आपका पैसा इन्वेस्टमेंट करने को तैयार हूं, कितना पैसा दे रहे हैं? तो आपने कहा कि हम देंगे सर तीन लाख रुपए। मैंने कहा ठीक है, कितना रिस्क लेने को तैयार है? उसने कहा मतलब, मतलब अगर लॉस हुआ तो क्या आप तैयार हो? देखो प्रॉफिट तो मैं कमाऊंगा यार, पर लॉस हुआ तो आप कितने दिनों के लिए? बोले मैं एक महीने के लिए दे रहा हूं। मैंने कहा कितना डूब जाएगा तो भी चलेगा, आप एक अपने मन से बता दो ना। तो आपने बोला कि सुनो ना, ऐसा है कि मार्केट, अ, ऐसा लग रहा है, आपको उम्मीद है कि मार्केट सर दस परसेंट से डूबेगा, गिरेगा ज्यादा से ज्यादा, तो मेरा भी पैसे अगर तीस हजार का लॉस हो तो चल जाएगा, आप पर दो लाख सत्तर हजार तो वापस कर ही देना हो। स्टॉप लॉस हो गया कि ये स्टॉप लॉस नहीं है, पर दो सत्तर तो हमको मिलना ही चाहिए यार। अब आप खेल लो जो खेलना, तीस हजार डूबेगा तो भी चलेगा, पर मजा तो तब है जब तीन लाख से ऊपर कमा कर दोगे। यस सर, तो क्या करेंगे? कुछ नहीं करना है। सवाल है कि उसने दे तो दिया तीन लाख, ठीक है, और तीन लाख और मांग कितना रहा एक में, कम से कम दो सत्तर, ज्यादा से ज्यादा जितना दोगे पैसा भी दूंगा ना यार। अब यार मुझे पैसे जो लगाना है, मुझे इक्विटी और बॉन्ड्स में लगाना, सवाल है इक्विटी में कितना लगाऊं सर, जितना वो रिस्क लेने को तैयार है तीस हजार रुपए इक्विटी में लगा दीजिए। बेटे तीस हजार, क्या आपको मुझ पे थोड़ा तो यकीन है? मतलब आप कह रहे हो सर तीस हजार इक्विटी में लगा दोगे और एक महीने बाद वो जीरो हो जाएगा, तो थोड़ी ना होगा यार, गिरेगा तो जीरो थोड़ी ना कर दूंगा मैं, तो तीस हजार से थोड़ा सा ज्यादा लगाना है। This is most important. एक फॉर्मूला दिया है आईसीएआई ने, इक्विटी में कितना पैसा लगाना है। तो बोले तीन लाख रुपए टोटल सामने वाले ने दिया एसेट्स, और दो सत्तर तो वो हमसे वैसे भी मांग रहा है, तीन लाख माइनस दो सत्तर, तो सर तीस हजार रुपए खेलने के लिए उसने दिया है, तो इसका चलो ना यार डबल लगाते हैं इक्विटी में, हमको मालूम है हम जीरो नहीं करेंगे, डबल साठ हजार लगाते हैं, पर साठ हजार अगर डूबा भी तो फिफ्टी परसेंट का नुकसान होगा, तो भी तीस हजार तो बच ही जाएगा, नो टेंशन ले। ओके सर, ओके सर, तो इक्विटी में कितना पैसा लगाना सर? ये एलडीआर क्वेश्चन रहेगा कि यस, इससे पहला सुनिधि वाला भी एलडीआर क्वेश्चन है, प्लीज सुनिधि वाला करके चले जाना। ओके सर, ये एलडीआर क्वेश्चन है हमारा।
ठीक है, ओके सर, ओके सर। तो सर साठ हजार रुपए इक्विटी में, बॉन्ड्स में कितना लगाएँगे, तीन लाख में से साठ हजार, तो यही वाला कॉन्सेप्ट। और एग्जाम्पल ना करो तो ज़्यादा अच्छा, क्योंकि बहुत ज़्यादा डीप में गया हूँ मैं एग्जाम्पल में। मैं सीधा बात करूंगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट की, जो इंस्टीट्यूट है या नहीं है डजेंट मैटर, पर ये आपको करना है, कहीं ना कहीं तो है ये। मैं ढूंढ ढूंढने का मेरे पास टाइम नहीं था। पढ़ो सर, इंदिरा ने तीन लाख रुपया दिया, ठीक है सर, तीन लाख रुपए दिया, okay. She wants to invest share market with rebalancing, हर दस दस दिन में रीबैलेंसिंग करना है और आज से करना। प्रेजेंट अभी निफ्टी कितना है सर, पांच हजार तीन सौ छब्बीस, और हमको ऐसा अनुमान है कि निफ्टी हो जाएगा four seven nine three point four zero. क्या बता सकते हो निफ्टी कितने परसेंटेज से गिरेगा एक महीने में? यस सर, दस परसेंट। तो हम जितना पैसा दे रहे हैं, हम भी चाहते हैं कि यार दस परसेंट से गिरे, हमें तो दो सत्तर तो किसी भी हालत में मिलना चाहिए। इसको मैंने नाम दिया फ्लोर। और मल्टीप्लायर क्या, इससे डबल। सर टू ही क्यों, थ्री क्यों नहीं, फोर क्यों नहीं, परेशान कर दिया था लाइव क्लासेस में आपने। भाई दिया रहेगा, वो आप पर डिपेंड करता, आप हो ना यार, आप पैसे ला, आप थ्री ले लो। अगर आपको मालूम है मैं ऐसी इक्विटी में पैसा लगा रहा हूं जिसमें ज्यादा रिस्क नहीं है, तो आप थ्री से मल्टीप्लाई करो। जिसको ऐसा लगता है रिस्क बहुत ज्यादा है, वो आप अपने हिसाब से दिल ले सकते हो ना यार। इस पे बहुत ज्यादा परेशान किया था, पर इंस्टीट्यूट यहाँ लिख कर देगा ना यार क्वेश्चन में टू, तो टू। ओके सर, तो टू से मल्टीप्लाई कर दिया और साठ हजार रुपए हमने कहाँ लगाया, इक्विटी में, और तीन लाख में से साठ हजार तो दो लाख चालीस हजार कहाँ लगा दिया, बॉन्ड्स में। That's it. Okay sir, लगा दिया, काम खत्म। अब सर दस दिन बाद क्या हुआ, दस दिन बाद, दस दिन बाद हुआ है निफ्टी हो गया five one two two point nine six. Sir Nifty हुआ फाइव वन, सर निफ्टी अभी कितना था, फाइव थ्री टू सिक्स से five one two two, sir Nifty down हुआ तो सर हमारा इक्विटी भी तो डाउन होगा। यस, तो सर इक्विटी का बीटा क्या है, उसने यहां साफ साफ लिख दिया कि इक्विटी जो है वो मार्केट के हिसाब से, निफ्टी के हिसाब से चेंज होगा। मतलब वो बताना चाहता है कि बीटा वन है, जितने से निफ्टी गिरेगा उतने से इक्विटी गिरेगा। ठीक है, और रिस्क फ्री पे कोई बीटा नहीं का पागल है। ठीक है, तो चलो पहले देखेंगे कि निफ्टी कितना था। सर जब हमने इक्विटी में साठ हजार लगाया था उस समय था निफ्टी ये, अब हो गया ये, तो इक्विटी हमारा कम हो गया। और बॉन्ड्स में तो कोई चेंज नहीं सर, बॉन्ड्स में इंटरेस्ट वगैरह भी तो आएगा, तो मैंने कहा मैं बात कर चुका हूँ, कुछ नहीं लेना। तो सर टोटल पोर्टफोलियो ये हो गया, इसको मैं नाम क्या दे रहा हूँ, एसेट्स।
अब सर इक्विटी में कितना लगाना है, तो ये वाला एसेट यहाँ जाएगा, फ्लोर में कोई चेंज नहीं होगा और टू में भी कोई चेंज। अब इक्विटी में लगाओगे इतना और बॉन्ड्स में जितना था एसेट्स उसमें इतना तो इक्विटी में लग गया, तो इतना किसमें आ जाएगा, बॉन्ड्स में। मेरे ख्याल से ये फॉर्मूला आपको पता है। सर ये फॉर्मूला आपको हर दस दस दिन में लगाना है, यस। अब ध्यान से देखो सर, सत्तावन हजार सात सौ तेरह था इक्विटी और कम हुआ तो आपने बेच दिया, यस। सर इक्विटी कम हुआ तो आपने बेचा क्यों भाई, मार्केट डाउन जा रहा है तो निकालो वहाँ से। जब डूब रहा है तो क्यों डूबने की कोशिश कर रहा है, मार्केट डाउन, इक्विटी डाउन हो रहा है तो वहाँ से पैसे निकालिए और यहाँ ट्रांसफर कर दीजिए। तो ये बताना है कि हमने इक्विटी बेचकर पैसा बॉन्ड्स में लगा दी, ठीक। और फिर दस दिन वाला फिर तो कर ही लोगे, ओके ओके, ठीक है। तो ये था portfolio rebalancing, Sharpe optimization model. तो छोड़ सकते हैं कि छोड़ दो अगर ऐसा लग रहा है तो मैं अपनी ड्यूटी पूरी करूँगा। It means जब मैं लाइव क्लासेस पढ़ा रहा था तब भी बच्चों ने कहा था कि सर हम ये छोड़ दे क्या, क्योंकि फॉर्मूले, और मैंने कहा था छोड़ सकते हो, आज तक आया नहीं है। और मुझे ऐसा लग रहा था कि हटा देगा इंस्टीट्यूट, नहीं हटाया है भाई, आपके मॉड्यूल में डला हुआ है। तो सर मेरी ड्यूटी क्या है, मेरी ड्यूटी है आपको करवाना, ठीक है। कॉन्सेप्ट पे लेके चलूँगा सबसे पहले। ओके तैयार हो जाओ, ऐसा है नहीं कि कुछ स्पेशल हो रहा, कुछ स्पेशल नहीं। रमेश जो है सर ये टी वाई के कुछ है क्या? हाँ ना यार मैंने लिखा क्यों नहीं, मुझे ये समझ सर लिख लो ना यार, वीडियो पॉज करके लिख लेता। हाँ ये आपकी AFM मॉड्यूल का टी वाई के thirty five page number six point seven six. इस बात की पूरी उम्मीद है कि 99% बच्चे इस क्वेश्चन को छोड़ेंगे। लेंथी है, टाइम कंज्यूमिंग है, फॉर्मूला है, पर क्या आप उनमें एक परसेंट में हो उस पर डिपेंड कर। आ गया तो बैंड बच गई। सर है क्या, समझा रहा हूँ, कॉन्सेप्ट क्या, लॉजिक क्या, ये समझा दूँ। एक्चुअली ना है क्या यार, ये सिक्योरिटी है, ये एक्सपेक्टेड रिटर्न है, ये बीटा है और ये अनसिस्टमेटिक रिस्क है। और साथ में मार्केट इंडेक्स, मार्केट का वेरिएंस दिया है टेन परसेंटेज स्क्वायर और रिस्क फ्री रेट दिया है सात परसेंट। ऑप्टिमम पोर्टफोलियो निकालना है। सर क्या कहना चाहता, देखो मैंने आपको एफिशिएंट और ऑप्टिमम करवाया था, याद है। ऑप्टिमम का मतलब होता है बेस्ट, जितने स्टॉक्स है उसमें से मुझे एक पोर्टफोलियो बनाना है, सबसे अच्छे स्टॉक्स निकालना है। तो उसको निकालने का एक तरीका है जिसका नाम है शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल।
तो सर निकालते कैसे? सबसे पहले आप इन सब का ट्रेनर रेशियो निकाल लीजिए। ट्रेनर रेशियो याद है? Treynor ratio sir expected return मतलब risk premium divided by beta. Sir excess return to beta ratio आप ऐसा बोल दीजिए, मैं इसको ट्रेनर रेशियो बोल रहा हूं क्योंकि हमको ये याद रहे। तो सबका मैंने निकाल दिया, आराम से निकल जाएगा। ये मालूम है, आर एफ मालूम है और बीटा मालूम है। सर ये तो हम निकाल ही लेंगे, इसमें तो कोई दिक्कत की बात नहीं। ये निकाल लिया आपने ट्रेनर रेशियो, यहां तक कोई दिक्कत है। अब उसमें जो भी हाईएस्ट है उसके हिसाब से आप रैंक दे दोगे, हाईएस्ट टू लोवेस्ट। तो सर इसमें सबसे ज्यादा ट्रेनर रेशियो है तो ये फर्स्ट रैंक, जिसमें उससे कम ये सेकंड रैंक। इस तरह से हमने रैंक भी दे दिया। यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक कोई दिक्कत। अब टारगेट समझ-, समझना, टारगेट क्या है? टारगेट है कि मैं cut off, cut off point निकालूंगा। Sir cut off, cut off sir किसका कट ऑफ निकाल रहा हूं? ट्रेनर रेशियो का। और मन से लिख रहा हूं, मान लो आ गया 2.33, जैसे कट ऑफ होता है ना यार, हाँ सर कॉलेज में एडमिशन का कट ऑफ, वैसे ये भी कट ऑफ है कि भाई वही स्टॉक लूंगा जिसमें कट, इस कट ऑफ से ज्यादा आएगा, जिसका ट्रेनर रेशियो। तो सर एफ इस कट ऑफ से ज्यादा है, सर ए इस कट ऑफ से ज्यादा है, सर बी ये भी इस कट ऑफ से ज्यादा है, तो हमको ए बी और एफ ये तीन स्टॉक सेलेक्ट करना चाहिए। इंपॉर्टेंट है ये कैसे निकाला जाता है। सर 2.33 कहां से है? मन से लिखा था, मन से। तो अब हम क्या निकालने जा रहे हैं? कट ऑफ पॉइंट, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। उसके लिए बड़ी सारी बड़ी टेबल लगी। सबसे पहला काम होगा कि सारे स्टॉक्स को उस सीक्वेंस में लिखिए रैंक के हिसाब से, इसको फर्स्ट रैंक, इसको सेकंड रैंक, इसको जिसका थर्ड रैंक है, फोर्थ रैंक, उस हिसाब से लिख दिया। यहाँ तक ठीक है सर। बीटा भी लिख दिया, हाँ सर वो तो देखकर ही लिखना है। बीटा भी लिख दो, अनसिस्टमैटिक रिस्क भी लिख दो, अनसिस्टमैटिक रिस्क भी लिख दिया, ठीक है। अब क्या है, अब हमको कट ऑफ पॉइंट निकालना है। और सर उसका फॉर्मूला क्या है, ये वाला फॉर्मूला। हे भगवान ये क्या बोल रहा है, variance of market into excess return, excess return sir divide हो रहा है अनसिस्टमैटिक रिस्क से और मल्टीप्लाई हो रहा है सिस्टमैटिक रिस्क से। हाँ, अनसिस्टमैटिक रिस्क फॉर्मूला रटवा रहा हूं, अनसिस्टमैटिक को हटाना है तो डिवाइड है अनसिस्टमैटिक से और मल्टीप्लाई है सिस्टमैटिक से। और ऐसे ये भी करना है, पर इसमें भी सर मल्टीप्लाई है सिस्टमैटिक से और डिवाइड है अनसिस्टमैटिक। सबसे पहले ये वाला काम करूंगा मैं, ठीक है सर, मतलब सर टेबल में ही कर देंगे कि यस बीटा स्क्वायर और अनसिस्टमैटिक रिस्क, मैंने वही वाला काम किया, बीटा स्क्वायर और अनसिस्टमैटिक, बीटा मालूम है, अनसिस्टमैटिक रिस्क मालूम है। सर ये अनसिस्टमैटिक रिस्क का स्क्वायर है 1.5 into equal to divided by 40, ऐसे में करते गए और ये निकल गया।
यहाँ तक ठीक है। तो क्या लॉजिक है, लॉजिक का छोड़ो ना यार, पहले अभी समझ लो कि क्या करना है। ओके, और सर अब मैं ये वाला काम करूंगा। अब देखो इस, इसको सर इसको कैसे करेंगे, तो इसको मैं दो फॉर्मूले से बांध रहा हूं सर। अब सुनना ध्यान से, यहां बनाया यहाँ सर, ये वाला कौन सा रेशियो है याद करो सर, ये तो ट्रेनर रेशियो है सर, ये तो ऑलरेडी निकला हुआ है। और उसको अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं बीटा स्क्वायर और इससे, ठीक, तो सर अगर इसको मैं ऐसे सॉल्व करूं तो सर बीटा से बीटा कट हो गया, यस, तो बचा क्या? अब देखो यही तो बचा ना यार, E R minus R F, E R minus R F divided by unsystematic risk और इंटू एक बीटा। हाँ, तो मैं क्या कहना चाहता हूं, मैं ये कहना चाहता हूं अगर ये कॉलम नंबर टू को मैं इससे मल्टीप्लाई कर दूं तो ये वाला ऊपर वाला आ जाएगा, यस, ये नीचे वाला है, अब ऊपर वाला, फिर सोचेंगे क्या करना, और मैंने वही वाला काम किया। It mean sir आपने 5.33 को सीधा इससे मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया, हाँ जी, ओके। अब क्या करना है, अब क्यूमुलेटिव करना है सर, किसको समझने की कोशिश करो। सबसे पहले मैं कॉलम नंबर सिक्स, मतलब ये जो दिख रहा है ना, इसको मैं जोड़ते जा रहा हूँ, इसके, इसके, इसके साथ जोड़ दिया, फिर इसको इसके साथ जोड़ दिया, फिर इसको इसके साथ जोड़ दिया, क्यूमुलेटिव ऐड करते जा रहा हूँ। और फिर ये वाला कॉलम है ना, इसको भी ये, फिर इसमें ये जोड़ा तो ये आ गया, फिर इसमें फिर जो भी आया इसमें वापस ये जोड़ दिया तो ये आ गया, ऐसा किया, ठीक है। ये, ये टेबल बता रहा हूँ आपको, यहाँ तक है, आ गया तो तैयार हो जाना, भूल जाओ कि क्या लॉजिक है क्या कॉन्सेप्ट है, बस हमको कट ऑफ निकालना है। अब उसके बाद मुझे हर एक का, जैसे ए का तो वेरिएंस ऑफ मार्केट तो हमको मालूम है दस, ये ऊपर वाला आपने लिया था, यस सर, कौन सा वाला है ऊपर, ये वाला पॉइंट थ्री, और नीचे वाला आएगा point zero five six. Sir one plus variance ये, और इस हिसाब से ये निकाला कट ऑफ ए। फिर ऐसे ही किसका निकाल रहे हो, कट ऑफ एफ, तो कैसे किया होगा, टेन तो लिया सर, फिर ये वाला लिया और फिर नीचे ले लिया ये वाला। इस तरह से सारे कट ऑफ निकालोगे, उसमें हाईएस्ट कट ऑफ देखो। अच्छा सर ये सब कट ऑफ निकले हैं क्या? यस। इसमें से हाईएस्ट कट ऑफ कौन सा है सर? हाईएस्ट है ये, यस, और इसी को मैं बोलूंगा कट ऑफ पॉइंट, और इसके ऊपर जो स्टॉक आएगा उसको, इसके ऊपर जिन स्टॉक्स का हाईएस्ट, इसके ऊपर जिन स्टॉक्स का ट्रेनर रेशियो रहेगा उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे, और वो दो ही स्टॉक है। This is optimum portfolio. Sir इसमें आपने टाइम बर्बाद कर दिया, क्या करूं?
ओके, तो बात खत्म हो गई। तो फाइनल हुआ हम किस किस को उठाएँगे सर? हम ए को उठाएँगे और एफ को उठाएँगे, ठीक है। पर सवाल है कितना कितना वेट, तो वेट निकालने का फॉर्मूला सबसे पहले जेड आई निकालेंगे। सर छोड़ सकते हैं कि पहले भी आपने बोला था, छोड़ दीजिए। Sir X Treynor ratio minus cut off, तो ये तो समझ में आ रहा है, ट्रेनर रेशो में से कट ऑफ माइनस कर देंगे, डिवाइड करेंगे अनसिस्टमैटिक रिस्क से, मल्टीप्लाई करेंगे सिस्टमैटिक रिस्क। तो जेड आई निकालने का फॉर्मूला अनसिस्टमैटिक रिस्क से डिवाइड, सिस्टमैटिक से मल्टीप्लाई। तो यहाँ आया था इसका ट्रेनर रेशो, सबसे पहले ए का ट्रेनर रेशो कितना आया था सर? ये था, कट ऑफ ये है और उसका बीटा, और तो सर इसका आ गया point zero nine four three और इसमें आ गया point zero nine two eight. ये जेड आई निकला। वेट तो निकाल सकते हो, yes, point zero nine four three नीचे इन दोनों को ऐड कर देना, तो वेट निकल गया और ये भी वेट निकल गया। That's it. Time मिले तो प्लीज कर लेना। एलडीआर में डालोगे कि सर एलडीआर में इसको करोगे तो बाकी क्या करोगे? ओके, हालाँकि वो पिछला वाला क्वेश्चन था ना पोर्टफोलियो रिबैलेंसिंग का, वो एलडीआर वाला क्वेश्चन था। शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल ऐसा नहीं है यार, इम्पॉसिबल नहीं है यार, कर सकते हो, प्रैक्टिस लगेगा। ठीक है सर, ये वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 टी वाई के 21, इसको मैंने होमवर्क दे दिया था, तो डिस्कस कर दो ना एक बार, डिस्कस कर देता हूँ। ए लिमिटेड का एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया हुआ है 22, स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है 40%, बी लिमिटेड का भी एक्सपेक्टेड रिटर्न है 24%, स्टैंडर्ड डेविएशन है 38%। सर बीटा है 0.86 और इसका बीटा है 1.24, कोरिलेशन भी दिया हुआ 0.72, स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है 20%। ठीक है, क्या investing in B limited better than investing in A limited? तो मेरी बात समझना सर, ये कैसे पता लगाओगे? तो अगर देखो मैं यहाँ लिख रहा हूँ ए बी, सबसे पहले बात कर रहा हूँ मैं एक्सपेक्टेड रिटर्न, ए का कितना है सर 22 और स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है 40, और सर बी का कितना है 24 और स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है 38। अगर इनको फोकस करो और सर बीटा भी लिख लो ना, बीटा कितना है 0.86 और यहाँ बीटा कितना है 1.2। अगर इनको फोकस करो तो सर बी लिमिटेड में रिटर्न भी ज्यादा है, बी लिमिटेड रिस्क भी कम है, तो बी लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट कर लेना चाहिए। यस सर, बीटा भी तो ज्यादा है ना, लेकिन बीटा क्यों नहीं देख रहे हो? बीटा नहीं देखना है आपको, टोटल रिस्क देखना है। ठीक है, तो आंसर आएगा यस, क्योंकि रिटर्न भी ज्यादा और रिस्क भी कम है। अब पॉइंट नंबर 2 में अधिकतर बच्चों ने गलती किया, पोर्टफोलियो का रिटर्न मांग रहा, पर गलती क्यों हुई मेरी बात समझना। इन्होंने ए लिमिटेड बाद में दिया और बी लिमिटेड पहले दिया, वेट में दिक्कत है। बच्चे जल्दबाजी में पॉइंट थ्री और पॉइंट सेवन करते हैं, यहाँ इंस्टीट्यूट ने बेकार में टाइम पास कर दिया है। याद रखना पहले वेट आएगा, वेट ऑफ ए पॉइंट सेवन और पॉइंट थ्री, और फिर तो आप निकाल सकते हो स्टैंडर्ड डेविएशन वगैरह, कोरिलेशन दिया तो आराम से हो जाए।
फिर आपसे, अ, हो जाएगा सर, हो जाएगा, ठीक है, होमवर्क है, कर लेना। क्या ये हमारे इंस्टीट्यूट का है? यस, टी वाई के ट्वेंटी वन। तो इसमें खास बात कुछ लगी नहीं मुझे, आराम से कर सकते सर। Fifty one T Y के thirty three, page number six point seven five. Sir इसमें करना क्या है, इसमें सुनना ध्यान से सुनना। स्टॉक विक स्टॉक दे रखा है, यस, और सब प्रोबेबिलिटी दिया है, और ए दिया है, बी दिया, मार्केट। रिस्क फ्री रेट कितना दिया, ग्यारह परसेंट। अब सुनोगे ध्यान, बोल रहा है determine whether the investor should liquidate his holding in stock A and stock B, और बताना है कि फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है कि नहीं, और C A P M assumption are holding good. Sir करना क्या है, सुनना ध्यान से, क्या करना। अभी मैं एक मिनट के लिए बी को भूल जाऊं, यस सर। सबसे पहले ए का आप एक्सपेक्ट रिटर्न निकाल सकते हो, यस, और क्या स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल सकते हो, yes, standard deviation of A. क्या मार्केट का भी एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल सकते हो, क्या मार्केट का भी स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल सकते हो, यस। क्या आप कोवेरियंस निकाल सकते हो, यस। क्या आप बीटा निकाल सकते हो, सर बीटा निकल गया ए का मान लो। अब मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन मतलब इसको मैं आर एम बोल सकता हूँ, यस। अब एक बात बताओ, क्या ए का एक्सपेक्टेड रिटर्न पता लग गया हमको? हाँ सर, ए का एक्सपेक्टेड रिटर्न पता लग गया, मन से लिख रहा हूं कि सर वो आया पंद्रह परसेंट एक्सपेक्टेड रिटर्न प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके। अब क्या सी ए पी एम को यूज करके के ई निकाला जा सकता है क्या? ए का सर आर एफ मालूम है, ठीक है, आर एम यहां से निकल जाएगा सर, ये आ गया मान लो सोलह मन से लिखा है, और आर एफ तो मालूम है, और बीटा तो हम वैसे भी निकाल रहे हैं, और इसके हिसाब से के ई निकालोगे, यस, तो के ई भी आ जाएगा। ओके सर, के ई आ गया, और के ई को इससे कंपैरिजन कर लेना, that's it. और कंपैरिजन करके बता देना, अल्फा निकाल लेना दिल करेगा तो सर प्लीज कर लेंगे क्या? यस, वैसे बोलना तो नहीं चाहिए, पर ये मुझे ऐसा लग रहा है कि नहीं सर, एलडीआर क्वेश्चन में डालना नहीं डालना वहां पर देख लीजिए, पर क्वेश्चन अच्छा ही है, ठीक है सर, कर लेंगे इसको। एक कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट ऑफ क्रिटिकल लाइन, पता नहीं क्यों पूछ लिया था, और इसका क्वेश्चन पूछ, पूछा हुआ है पिछले अटेम्प्ट, इसको आप कॉर्नर थियरम बोलते हैं। लास्ट में करवा रहा हूं, और एक कैरेक्टरिस्टिक लाइन है उधर मिसिंग हो गए, यहां मैं आपको करवा देता हूं कैरेक्टरिस्टिक लाइन। दो चीज बची हुई है, कहानी खत्म।
सिंपल है, कुछ है नहीं। जैसे क्रिटिकल लाइन है क्या बेटे? मैंने कहा था ये पंद्रह परसेंट ये अठारह परसेंट है और वाई का ये बीस परसेंट है, ये छब्बीस परसेंट है। इसका मतलब समझने की कोशिश करो कि सर ये तीन परसेंट से बढ़ता है, ठीक है, तो ये कितने परसेंट से बढ़ता है? छह परसेंट से। अगर x तीन परसेंट से बढ़ता है तो y छह परसेंट से बढ़ता है। इसको बोलते हैं स्लोप कितना है? टू, डबल। तो स्लोप मतलब बीटा ही तो ना यार, यस। अब क्वेश्चन है कि अगर ये दो परसेंट से बढ़ा तो बताओ इसका आंसर क्या आएगा? तो चार परसेंट से बढ़ेगा, यस, आंसर तीस परसेंट आएगा। पर उस तीस परसेंट को निकालने की एक लाइन यूज होता है जिसका नाम होता है critical line. Y is equal to B M plus B plus M X. Sir Y का मतलब ये है ट्वेंटी, बी मतलब मुझे नहीं मालूम, बस x की जगह मैंने क्या लिख दिया पंद्रह और m को m ही लिख दिया। तो सर b से b cut, sir ये तो टू आ गया ना यार, यस, इस इक्वेशन को यूज किया मैंने और आंसर आ गया। B मुझे नहीं मालूम क्या चीज है, पर मैंने x को की जगह लिख दिया, b से b cut हो गया तो m, ठीक है सर, तो ये आ गया टू और टू को इस इक्वेशन में पुट कर दिया, ठीक है, तो b निकल जाएगा और b आ गया माइनस टेन। टू को इस इक्वेशन में पुट कर दिया तो b आ गया माइनस। फाइनली इक्वेशन बन गई y is equal to minus ten into two plus x. समझा क्यों रहा है, मैं क्यों समझा रहा हूँ मैं आपको बता दूंगा, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, मैं साइमल्टेनियसली इक्वेशन को यूज कर रहा हूँ। अब मैं आपसे बस इतना बोल रहा हूँ कि x को आप यहाँ रखते जाइए तो y का आंसर आपको मिलते जाए। This is critical line. Yes sir, बात समझ में आ गई। इसका क्या यूज है वो मैं समझा। फॉर एग्जाम्पल पढ़ लो यार, हमारे पास एक लाख रुपए है, हमने दो पोर्टफोलियो बनाया, पोर्टफोलियो ए पोर्टफोलियो बी, और उसमें स्टॉक सब वही तीन रख रहा है, X Y Z X Y Z रख सकते हैं। मतलब यार इन्हीं तीन स्टॉक को लेकर मैं ना जाने कितने अपने पोर्टफोलियो बना सकता हूँ, ठीक है। इसमें साठ परसेंट रखा, इसमें चालीस परसेंट रखा, साठ हजार को मैंने एक्स वाई जेड में इन्वेस्ट किया, इस रेशियो में इन्वेस्ट किया, और पोर्टफोलियो बी में जो चालीस हजार है उसको एक्स वाई जेड में इन्वेस्ट किया, इस रेशियो में इन्वेस्ट किया। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि ये जो पूरा एक लाख है उसमें बता सकते हो कि एक्स में कितना पैसा लगाया है? सर आराम से साठ हजार इंटू थर्टी परसेंट और चालीस हजार इंटू फिफ्टी परसेंट, सिंपल है। तो वही पूछा है एग्जाम में। तो ठीक है भाई, एक्स वाई जेड में पोर्टफोलियो ए में किस रेशियो में डाला है सर? तीस। कितना है पोर्टफोलियो ए का टोटल मिलाकर? सर साठ हजार रुपए। तो निकाल सकते हो साठ हजार का तीस परसेंट, सर ये निकल गया। और पोर्टफोलियो बी में ये निकल गया, सबको जोड़ दिया तो वेट निकल गया। ये पूछा कि पूरे पोर्टफोलियो में एक्स का वेट कितना, वाई का वेट कितना, जेड का वेट, सर इसमें कोई दिक्कत नहीं हो।
और टाइम पास ये हुआ कि मैं बहुत कॉन्सेप्ट में नहीं जाना चाहता कि लीनियर होता है, ये सब मैं करवा चुका हूँ क्लास में। अब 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 इम्पोर्टेंट है, वर्नर थ्योरम चल रहा है। सर एक्स का वेट है पॉइंट फाइव, एग्जाम्पल नंबर टू, एक पोर्टफोलियो है ए, उसमें एक्स का वेट है पॉइंट फाइव, वाई का वेट है पॉइंट थ्री, तीन स्टॉक्स है, तो बता सकते हो जेड का वेट कितना आएगा सर? पॉइंट टू। ठीक है, अब दिमाग चलाना। और एक पोर्टफोलियो है बी जिसमें एक्स का वेट है पॉइंट फोर, वाई का वेट है पॉइंट वन, तो जेड का वेट चार और एक पास तो बचा हुआ है जेड का वेट। अब अब क्वेश्चन क्या है सुनना सर, इसका मतलब है कि जो एक्स है वो कम होता है तो वाई भी कम होता है, बिल्कुल सही। सर एक्स पॉइंट वन से कम होता है तो वाई पॉइंट टू से कम होता है, यस, लीनियर रिलेशनशिप मानेंगे हम लोग। तो अब बताओ एक्स यहां भी पॉइंट वन से कम हुआ तो वाई भी पॉइंट टू से कम हो जाएगा, मतलब ये जीरो नहीं हो जाएगा, पॉइंट वन हो जाएगा। It means वो आपसे क्या मांग रहा है, वो इसका वेट दे देगा, कहेगा इसका वेट और इसका वेट निकाल कर बताओ, that's it. मैं यहां नहीं करवा रहा हूं, इस एग्जांपल में इक्वेशन बनाना पड़ेगा क्रिटिकल लाइन का, मैं क्वेश्चन ही करवा देता हूं, वो ज्यादा अच्छा। ये वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, आपके इसमें मिलेगा टी वाई के thirty one, page number six point seven. ये क्वेश्चन ही मैं एग्जाम्पल नहीं करवा रहा हूँ, क्वेश्चन की बात कर लेता हूँ। ये क्वेश्चन पिछले अटेम्प्ट में एग्जाम में आ चुका है, तो सर इस अटेम्प्ट में आने की उम्मीद मुझे नहीं, पिछले अटेम्प्ट में मतलब इसके पहले वाले अटेम्प्ट पढ़े। यस सर, दो पोर्टफोलियो काम काम की बात है, एक पोर्टफोलियो एक्स, इसमें वेट दिया हुआ है तीनों का, पोर्टफोलियो वाई और तीनों का वेट दिया हुआ है। और सर कितना पैसा लगा है, तो वो बता रहा है कि पोर्टफोलियो एक्स में पाँच हजार रुपये लगा है, पोर्टफोलियो वाई में तीन हजार रुपये लगा है, तो बताइए वेट क्या होगा। तो बिल्कुल आसान काम है, ये तो बच्चों वाला काम है। पोर्टफोलियो एक्स पाँच हजार लगा है, किस रेशियो में लगा है? Three four three. Portfolio Y तीन हजार रुपये लगा, किस रेशियो में लगा है? इस रेशियो में। तो टोटल ये लगा है, तो वेट निकालेंगे, इसमें कुछ था ही नहीं, ये वाला पॉइंट बड़ा सिंपल है। आगे वाला point important, suppose the investor invest चार हजार out of five thousand in security A. अब ध्यान से समझ, सिक्योरिटी ए में सर पॉइंट फाइव लगा हुआ है, पॉइंट फाइव, फिफ्टी परसेंट पैसा लगा हुआ।
How he will allocate the balance between B और सी में कितना कितना पैसा लगाओगे, मिनिमम वेरिएंस समझाया हूँ मिनिमम वेरिएंस क्या होता है, पर अभी अभी नहीं सोचना है। अब मेरा क्वेश्चन क्या है, कॉमन सेंस लगाए पहले। सर कॉमन सेंस बोल रहा है कि लीनियर होता है, it means अगर सर इसको देखो ध्यान से, सर ये पॉइंट वन से कम हो रहा है तो ये पॉइंट वन से बढ़ता है, ये पॉइंट वन से कम होता है, ये पॉइंट वन से बढ़ता है, और इधर तो कुछ भी नहीं होता। ओके सर इस बार ये पॉइंट थ्री से बढ़ रहा है तो ये पॉइंट थ्री से कम हो जाएगा, मतलब सर ये पॉइंट टू जीरो हो जाएगा और इसमें तो कुछ हो ही नहीं रहा है बस। मतलब सर स्लोप निकाल रहे हो, यस, पर क्या इंस्टीट्यूट ने ऐसे किया होगा? नहीं। और क्या ऐसे करोगे तो नंबर मिलेगा? नहीं, नहीं मिलेगा, नहीं मिला है, नहीं मिला है। तो इंस्टीट्यूट ने कैसे करता? इंस्टीट्यूट एक लाइन यूज करता है y is equal to alpha, alpha ना लिखकर ये क्या लिखते हैं, b plus M x, ये लाइन यूज करते हैं। इसको वो x ले लेते और इसको ये y ले लेते, हो सकता है। अब देखो ध्यान से, प्लीज देख लो यार, देख लो, कर लो, जब पोर्टफोलियो इतना है। सर y का मतलब b और x का मतलब a और a का मतलब अल्फा ले लेते हैं। इस बार मैंने इसको a ले लिया, इसको b ले लिया, कोई दिक्कत की बात नहीं। क्या वेट ऑफ b पता है? यस सर, पॉइंट और वेट ऑफ a पता है सर पॉइंट थ्री। तो देखो ध्यान से, a और b का निकाल रहा है सर, c का बाद में सोचेंगे। तो सर इसको पॉइंट फोर ले लिया और इसको पॉइंट थ्री ले लिया, और ये क्या है नहीं मालूम, ये क्या है नहीं मालूम। ऐसी अब दूसरा, क्या वेट ऑफ बी पता है सर पॉइंट फाइव, तो इसको पॉइंट फाइव ले लिया, इसको पॉइंट टू ले लिया, और इससे ये कैंसिल हो गया सर डिफरेंस, तो सर बी आ गया माइनस वन, ठीक। और सर बी को अब किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दिया आपने तो अल्फा पॉइंट सेवन, पॉइंट सेवन आ गया ए। इक्वेशन, क्या मुझे वेट ऑफ बी का इक्वेशन मालूम है? यस, पॉइंट सेवन निकल गया और वन और वेट ऑफ ए। अब वेट ऑफ ए कितना रखना है, that's it. Sir weight of A point five रखना है, तो पॉइंट फाइव यहाँ यूज किया तो वेट ऑफ बी आ गया पॉइंट टू। इंस्टीट्यूट ने ऐसे ही कर रखा। इसका मैथ्स मैंने अच्छे से समझा दिया हूँ, आप कहोगे तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल भी देता हूँ भाई कि सर ये कॉन्सेप्ट समझा दो, बहुत डिटेल में समझा बस। और वेट ऑफ सी जितना कि उतना ही रहेगा। और अमाउंट भी निकालना, पिछले पिछला जब क्वेश्चन आया तो बच्चों का मैसेज आया था सर हम ये निकालना भूल गए। क्यों भूल गए भाई? कि आठ हजार का फिफ्टी परसेंट तो बोला है, आठ हजार का ट्वेंटी परसेंट इसमें लगेगा, आठ हजार का पॉइंट थ्री यहाँ में लगेगा। सर ये बहुत स्पीड से समझा है, हाँ नहीं समझ सकता, कॉन्सेप्ट है, एक घंटा निकल गया, तीन घंटे हो चुके हैं।
ओके, ये वाला क्वेश्चन आया था, यहाँ गलती कर दिया था, ब-, डिस्कस कर चुका हूँ पूरी बात। सर वेट नेगेटिव में आया था, हाँ जी नेगेटिव में आएगा, शॉर्ट सेल अलाउ है यार, ठीक है। This is last concept characteristic line, पहले करवाना चाहिए था बीटा कैलकुलेशन के समय पर, उस समय हम ध्यान नहीं दिए थे। तो पहला काम क्या है, पहला है बीटा निकालना। क्या बीटा निकाल सकते हो? यस सर, आराम से बीटा निकालना हमको आता है, बीटा हमने निकाला। अब ध्यान से समझना मेरा कॉन्सेप्ट क्या है प्लीज। सर ये क्या निकला, ये स्टॉक का रिटर्न निकला। सर कैरेक्टरिस्टिक लाइन है क्या, वही तो है, y is equal to alpha plus beta x. Y का मतलब क्या हो गया सर, सिक्योरिटी का return, expected return of x. Sir alpha क्या है नहीं मालूम, सर बीटा, बीटा तो निकाल लिया, और एक्स क्या है, एक्स का मतलब होता है मार्केट। अब सुनना ध्यान से, हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मार्केट में चेंज होने से मार्केट के चे-, कोई मुझे मार्केट का रिटर्न बता दे तो मैं सिक्योरिटी का रिटर्न बता सकता हूँ, वही वाला इक्वेशन है। तो सर इसमें हमको बीटा मालूम है क्या, पक्का बीटा तो निकल जाएगा। सर सुनो सुनो, इसमें हमको क्या क्या चीज पता है। सर हमको ये पता है, यस। सर मार्केट पता है, यस। सर बीटा पता है वो तो निकल जाएगा, पर अल्फा नहीं पता। तो सर अल्फा तो निकाल सकते हैं ना, एक बार अल्फा निकाल लेंगे तो हमारा इक्वेशन बन जाएगा। वही मैंने काम किया, ये सब समझाया हूं। हमारा सर बीटा निकल गया point five zero five. Okay, हमें वाई पता है कि यस, हमें अल्फा नहीं मालूम, हमको ये सर ये पता है पॉइंट फाइव जीरो फाइव, हमें मार्केट भी पता हुआ, तो उसके हिसाब से अल्फा निकल गया एट पॉइंट नाइन। तो अब हमको अल्फा मालूम है जहां से लाइन स्टार्ट हो रही है, ये सब समझाया था। और सर हमें ये भी पता है बीटा और यहाँ है मार्केट। बस आप कोई मुझे बता दे कि मार्केट का इतना, तो मैं स्टॉक का बता ही सकता हूँ। बस मार्केट का बताते जाए, स्टॉक का बता सकता हूँ। ये हमने खुद खूब ट्रायल किया था। Okay sir, question number forty one same है, कैरेक्टरिस्टिक लाइन पूछा, निकाल लोगे आराम से। ये टी वाई के eleven page number six point six seven, please कर लेना। और ये टी वाई सर आप कहोगे तो मैं कैरेक्टरिस्टिक लाइन पे क्या आपको लेक्चर अपलोड कर दूं, जैसा आप बोलोगे। अब बताते जाना कौन कौन से टॉपिक पे लेक्चर अपलोड करना, मैं कर दूंगा। मुझे ऐसा लग रहा कॉर्नर थियरम हो गया, कैरेक्टरिस्टिक लाइन है जिस पे वाकई आपको ज़रूरत है, बट यहाँ तो मैं नहीं करवा सकता, टाइम ज़्यादा निकल जाएगा। सर इसका मतलब ये हुआ, क्या ये एल डी आर में जाना चाहिए? हंड्रेड परसेंट एल डी आर में जाना चाहिए। यूनिक कॉन्सेप्ट है, हालांकि बीटा का प्रैक्टिस हो जाएगा इस पे। ये वाला क्वेश्चन एल डी आर में जाना चाहिए। ओके सर, और ये वाला तो जाना ही चाहिए, कॉर्नर थ्योरम का, कॉर्नर थ्योरम का क्वेश्चन एल डी आर में जाना चाहिए पक्का। और सर शार्प ऑप्टिमाइजेशन वो आपकी मर्जी है भाई, करना है करो, चाहो तो। ओके।
ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है सर, इसमें क्या किया, इसमें कुछ नहीं किया, इसमें उसने बीटा मांगा था तो हमने बीटा निकाल लिया। ये मार्केट के चेंज होने से एग्रेसिव स्टॉक पे कितना चेंज होता है, तो मार्केट में कितने का चेंज होता है ये देख लो, और यहाँ कितने का चेंज होता है, और डिवाइड करके दो ही साल का रिटर्न दिया है, तो सर बीटा निकल जाएगा। ओके सर, पहले मैं बीटा मांगा था, दूसरे में expect return of each stock अगर इक्वल चेंज है तो मतलब sir this plus this divided by two, this plus this divided by two करके ये भी काम हो गया। फिर सिक्योरिटी मार्केट लाइन पूछा था, ठीक है सर, तो आर एम हमने 16% ले लिया था इसका एवरेज, और सिक्योरिटी मार्केट लाइन के लिए आर एम दिया था। और सर ये देख लेंगे हम लोग, अल्फा निकालना था, अल्फा इस क्वेश्चन में आईसीएआई ने कैरेक्टरिस्टिक लाइन से अल्फा निकाला है, जबकि मेरे ख्याल से अल्फा होना चाहिए था ई आर माइनस के ई, पर ठीक है, उन्होंने जो अल्फा निकाला है वो किसके हिसाब से निकाला है, मैंने करवाया हूँ क्वेश्चन, नहीं करवाया हूँ। अल्फा उन्होंने कैरेक्टरिस्टिक लाइन यूज किया है, ऐसा वाला यूज किया, ठीक है, देख लेना। मेरे हिसाब से अल्फा बोला है तो अल्फा मतलब ई आर माइनस के। ठीक है, मैं भी थक गया हूँ, एक आध क्वेश्चन आप देख लेना। सर हमारे AFM मॉड्यूल का कौन-कौन सा क्वेश्चन कवर नहीं किया गया है? एक तो क्वेश्चन नंबर टी वाई के 39 देखो कि मैंने यहाँ कवर नहीं करवाया हूँ, वो गियरिंग ऑफ बीटा का क्वेश्चन है, वो बिजनेस वैल्यूएशन में कवर होगा। और क्वेश्चन नंबर 41, 42 कवर नहीं करवाया हूँ, ये म्यूचुअल फंड में कवर होगा। ओके, लास्ट लास्ट में जो खत्म हो गया पोर्टफोलियो और कुछ नहीं, ये चार्ट्स वगैरह अभी डिस्कस नहीं करूंगा, वो लास्ट में देख ले। ये सब पढ़ाया था आपको रेगुलर क्लास में और एग्जाम ओरिएंटेड में भी चार्ट्स वगैरह तो डिस्कस किया। अभी आपका काम क्या है, जो लास्ट में जो कॉर्नर थ्योरम है, जो कैरेक्टरिस्टिक लाइन जो करवाया हूँ, वो सारी चीज़ें एक बार देखना पड़ेगा, ठीक है, बनाकर देख लेना भाई जितना टाइम है आपके पास। क्लास ओवर कर रहा हूँ, बहुत लंबा नहीं खींच सकता, मेरा भी एक लिमिट है, आपका भी एक लिमिट है। अगर मैं इसको ठीक ठीक से समझाने जाऊँगा टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा। आप बस बता देना कि कौन सा कॉन्सेप्ट है जो हमको अच्छे से करना है सर, तो उसका मैं वीडियो चाहो तो अपलोड कर दूंगा, चाहो तुम, मेरी मर्जी है, ठीक है। ओके, आ, कल होगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, आपको सीट दे दी जाएगी, कल शाम को होगा, टाइमिंग मैं आपको बता दूंगा। और लाइव होगा कि सर लाइव तो होगा पर यूट्यूब में लाइव होना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, तो मेरे जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट है उनको लिंक शेयर कर दूंगा सॉफ्टवेयर का जो भी है। खैर कल अपलोड हो जाएगा multiple choice question. Okay, thank you so much, bye bye. थोड़ा फास्ट करवाया, ऐसे मैं करवाता नहीं हूँ, पर कहीं ना कहीं तो यार मेरा भी लिमिट, आ, मेरा कोई लिमिटेशन नहीं, आपका लिमिटेशन है टाइम का। Okay, thank you, bye bye.